Hello dear student, myself Bharat Dadhich, zoology faculty, TMCLC। आज DCM बयालीस एप्लीकेशन ऑफ जूलॉजी ये वाला पेपर आपने किया, बहुत ही अच्छा पेपर हुआ होगा। एनसीईआरटी बेस्ड एग्जाम्पलर डिपेंड है, आप ध्यान रखें। जो भी, वैसे तो मुझे उम्मीद है यहाँ तक आते आते बंदा पूरी तैयारी कर ही लेता है, फिर भी अगर मान लो कोई सिली मिस्टेक हुई है तो टेंशन करने की जरूरत नहीं है। बिना टाइम खराब किए अपन इसका सोल्यूशन करते हैं। देखिए कहाँ आपकी मिस्टेक हुई है। फर्स्ट बोल रहा है कि पुष्पीकरण के समय मधुमक्खी के छत्तों के यहाँ खेतों के रखरखाव में महत्वपूर्ण है। Keeping bee hives crop field during the flowering period important in. Choose more most appropriate option which explain following the sentence. देखो यहाँ पर दिया गया परागकण की क्षमता घटती है। देखो आपको मालूम है बेटा, इंसेक्ट जो होते हैं वो फ्लोरिंग प्लांट में 80% ही पॉलिनेशन में हेल्प करते हैं, तो इसका मतलब ऐसा तो हो नहीं सकता। फिर दूसरा है अपुष्पीय पादप, इस कारण से ये फिर नॉन फ्लोरिंग प्लांट के कारण गलत हो गया और ये इसके कारण गलत हो गया। फिर कह रहा है improve the crop as well as honey, बिल्कुल ये बिल्कुल सही है। फिर management to be have to obtain low productivity form, देखो लो आने से गलत हो गया, इसका मतलब यहाँ आपको मालूम है नीम उत्पादकता होने से गलत हो गया है या अपुष्पीय पादप होने से गलत हो गया है, यहाँ क्षमता घटती है। देखो ये तो एक सिंपल फॉर्म है, ये एग्जाम में NEET में ऐसे भी आ सकता है, या मोर अप्रोप्रिएट या मोस्ट अप्रोप्रिएट पूछा रहा है, या इंक्रीज पॉलिनेशन एफिशिएंसी आए तो भी यहाँ पर मोस्ट अप्रोप्रिएट ये नहीं है। फिर improve yield of the flowering plant आ जाए तो भी अभी ये मोस्ट अप्रोप्रिएट नहीं है। ये वाला improve the crop it as well as honey bee तो ही आंसर जाएगा। इसको तो इजी कर दिया गया है, ये मान लेना, और ये आपको मालूम होना चाहिए मोस्ट अप्रोप्रिएट है तो इंक्रीज ये भी आ सकता है, या फ्लोरिंग आने के बाद भी आप याद रखें ये वाला आंसर जाता है। इसलिए आपके थर्ड दोनों तरह से बता दिए बेटा, टेंशन करने की जरूरत नहीं है और सही हुआ होगा क्योंकि इसमें और कोई ऑप्शन ही नहीं नजर आ रहा होगा। नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ पूछा गया अपने पास कि इसमें पूछा गया इसरडेल जो एक नई किस्म है जो पंजाब में बनाई गई, इसरडेल किन के बीच में क्रॉस करके आपको मालूम है पंजाब में बनाई गई, निश्चित है बीकानेरी यूज एंड मेरिनो रैम्स। ये तो इंग्लिश हिंदी में बीकानेरी एवीज और मेरिनो रैम्स लिखा हुआ है, वैसे इसको आप मानते हैं यूज पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ हिंदी मीडियम में एवीज लिखा हुआ है, इसलिए फर्स्ट आंसर इसका चला जाता है। नेक्स्ट देखो यहाँ से क्या आंसर गया, यहाँ आपके पास पूछा गया है एमओटी के लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है। यहाँ से पूछा गया involve the production of eight to thirty two X, ये सेल होती है इसलिए गलत हो गया। यहाँ super ovulation female inseminate natural और मेट विद the bullock, ऐसा हो ही नहीं सकता।
फिर है फर्टिलाइज्ड एग सिक्स टू एट cell, जबकि सेल ये होनी चाहिए थी, इसलिए ये भी गलत हो गया है। नॉन सर्जिकली फॉर्म से आना ही नहीं है। Super ovulation due to the administration hormone which FSH like activity, hundred percent बेटा उच्च अंडोत्सर्जन के लिए प्रेरित करने के लिए एफएसएच हार्मोन दिया जाता है। ये आपका आंसर सही हो गया। नेक्स्ट पूछा गया यहां से, निम्न में से कौन सा पक्षी कुक्कुट पालन या फिर पोएट्री के लिए आप यूज लेते हैं? आपको मालूम होना चाहिए बेटा, ये एनसीईआरटी की लाइन है, पूरे नाम मालूम होने चाहिए, कहीं मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। आपको मालूम है यहाँ चिकन, डक, गीज और टर्की, ये आंसर चला जाता है। बिना टाइम वेस्ट किए ये आपको पूरा मालूम हो जाना चाहिए। फिर कहा गया कि कौन सी मछली समुद्र में खाई जाती है। यहाँ देखो, समुद्र से जो मछलियां ली जाती है और जो खाने में काम में ली जा रही है, क्या पूछा गया, निम्न में से कौन सी समुद्री मछलियां खाने में काम में ली जाती है या खाई जाती है। आपको मालूम है मैडम, इनको आप पहले फ्रेश वाटर को अलग कर दो। देखो राहु कटला, ये फ्रेश वाटर होगी, फिर उसके बाद राहु ये होगी, फिर देखो यहाँ कॉमन कॉप ये होगी, बच्चा तुम्हारे पास एक ही था, इसका मतलब हिस्सा, सरडाइन और मैक्रेल आंसर चला जाता है। फिर नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ पर, यहाँ से क्या हुआ, the vaccine of hepatitis B has been developed with the help of genetic engineering. Very very most है, जेनेटिक इंजीनियरिंग बायोटेक्नोलॉजी में पढ़ते हो आप। इसको हम किससे प्राप्त करते हैं आपको मालूम है बेटा, इस सेल से इसको प्राप्त किया जाता है। ये भी आपका सही हो गया। फिर नेक्स्ट देखते हैं बेटा, यहां से आया the specific opioid receptor are present, very most, कि यहाँ ऑफिड जो होते हैं वो विशिष्ट ग्राही कहाँ कहाँ होते हैं। देखो सीएनएस पे होते हैं, जीआईटी पे होते हैं, दोनों एनसीईआरटी की लाइन है, एनसीईआरटी Best पेपर है, इसलिए घबराने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ आंसर फोर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा क्या जाता है, यहाँ आपसे पूछा गया कि डेयरी फार्म मैनेजमेंट में दूध उत्पादकता के लिए निम्न कितने कदम पर निर्भर करती है। पहला है क्वालिटी ऑफ वीट, हंड्रेड परसेंट निर्भर करेगी। Select the low yield variety, ये है गलत हो गया। फिर है selection of variety that show resistance against disease, बिल्कुल सही बात है कि रोगों के प्रति प्रतिरोधकता दर्शाने वाले होनी चाहिए। एंड फीडिंग जो है वो भी एक साइंटिफिक मैनर से देना जरूरी होता है। Regular visit by the veterinary doctor, ये भी सही है। ध्यान रखिए बेटा, यहाँ आपके पास चार ऑप्शन सही है, इसका मतलब आंसर चला जाता है। सॉल्यूशन में टाइम वेस्ट नहीं करे, जितना जल्दी हो सके उतना, और जो नहीं आया है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सिली मिस्टेक हुई है वो देखो आप, मेन वो है, ठीक है। यहाँ आते आते तो वैसे भी आप इंटेलिजेंट हो ही गए। फिर उसके बाद देखो इतने टेस्ट दे दिए तो आपको मालूम है, इतना टाइम लगना ही नहीं है। फिर है यहाँ से, यहाँ जब हम इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखते हैं टोबैको के बारे में कि यहाँ पर ये स्टेटमेंट कि तंबाकू के संदर्भ में कौन सा गलत, तंबाकू का प्रयोग मनुष्य द्वारा चार सौ वर्षों से अधिक से किया जा रहा है। एनसीईआरटी की लाइन है, ध्यान रखना, तंबाकू का प्रयोग चार सौ वर्षों तक, चार सौ वर्ष पूर्व से ही किया जा रहा है। एग्जामिनर यहाँ चार हजार दे सकता है, चालीस दे सकता है, लेकिन ये एनसीईआरटी की लाइन है, ध्यान रखना, गलती मत करना। इसका मतलब ये सही है। दूसरा कहा गया nicotine stimulate the adrenal gland, बिल्कुल सही बात है। Nicotine raise BP and increase heart rate, nicotine रक्त दाब व हृदय दाब को बढ़ाती है, इसका मतलब आपके पास ये सही हो जाते हैं। निकोटीन और एल्कोहल तंबाकू में हो ही नहीं सकता बेटा, अलग अलग है, इसका मतलब चार आंसर चला जाता है। नेक्स्ट आप देखते हैं बेटा, यहां से गया, क्या निम्न में से कौन सी औषधि का उपयोग एलर्जी के लक्षणों में तेजी से निजात पाने के लिए होता है? एनसीईआरटी की लाइन है, वहां से उठाया गया है कि कौन सा ऐसी ड्रग्स है जिसका क्विकली यहाँ reduce the symptoms of allergy किया जाएगा। देखो एडिनल है, स्टेरॉइड है, एंटीहिस्टामिन है, लेकिन यहाँ क्या दे दिया हिस्टामिन, इसलिए आपके पास कौन सा फोर्थ आंसर चला जाता है, फर्स्ट एंड थर्ड, क्योंकि यहाँ दोनों ही। तीसरा और याद रखना, क्या एडेनल है लिखा हुआ है एनसीईआरटी में, स्टेरॉइड है, इसके अलावा एंटीहिस्टामिन, लेकिन यहाँ पर अपने दो ही नाम देके पूछा गया तो अपने को मालूम है यहाँ पर यहाँ से चला जाएगा। नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ पर पूछा गया सेकेंडरी रेस्पॉन्स के लिए कौन जिम्मेदार है। देखो यहाँ secondary response is generate by, आपको मालूम है हमने देखा ये पैथोजन है और ये पैथोजन यहाँ एंटर करता है। आपको मालूम है प्राइमरी रेस्पॉन्स में आपको बहुत टाइम लग गया क्योंकि अभी आइडेंटिफिकेशन नहीं हुआ। फिर यहाँ पर आपको मालूम है यहाँ प्लाज्मा और मेमोरी सेल्स इंटरेक्ट हो जाती है, वही सेम पैथोजन जब सेकंड टाइम एंटर करता है तो मेमोरी सेल उसको आइडेंटिफाई कर लेती है, तो फट से मालूम चल जाता है। तो इसका मतलब यहाँ से आपको मालूम है मेमोरी सेल के रूप में आपको मालूम चला यहाँ पर स्पेशली ये इसको सेकेंडरी रेस्पॉन्स अनुक्रिया को उत्पन्न करने के लिए मदद करने के लिए या जनरेट करने के लिए आपको मालूम है सही हो जाता है। फिर उसके बाद आपने देखा बेटा यहां से पूछा गया कि which of the following is the at auto immunity disease. NCERT की लाइन है स्वप्रतिरक्षी रोग कौन सा है बेटा, यहाँ तीन आपको मालूम है, है ही नहीं, यहाँ यहाँ कौन सा, ये रूमेटाइड से आर्थराइटिस, यहाँ पर आपको मालूम है ये वाला आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा यहाँ से आपके पास आया find out the fungal disease. निश्चित है बेटा आपने एनसीईआरटी में देखा फंगल डिजीज में वो तीन स्पेशली नाम है वो आपको याद है, प्लस यहाँ आपने देखा एक डायग्राम दिया हुआ है जहाँ स्पॉट स्पॉट बने हुए हैं वो रिंग वॉर्म के रूप में है, तो फंगल डिजीज के रूप में आपको मालूम चला और रिंग वॉर्म आंसर इसका तीन चला जाता है, दांत जिसे बोलते हैं। नेक्स्ट देखो बेटा यहाँ से आपके सामने पूछा गया मैच करवाना है। ऐसे प्रश्नों को हमेशा मैंने कहा ऐसे मैच नहीं करवाएं बेटा, सामने लिखे। देखो प्राकृतिक के यहाँ सकनी मतलब नेचुरल एक्टिविटी क्या होगी, फाइट इन्फेक्शन नेचुरली, बिल्कुल इसके सामने तो यही आना है। Artificial passive infection of the antiserum, इसके सामने बेटा यही आना है। फिर artificial active induced by vaccine, बेटा इसके सामने भी यही आना है। फिर उसके बाद में आपके पास नेचुरल पैसिव मालूम है mother to fetal through the placenta, इसमें आना है। इसका मतलब सीधा सीधा आंसर गया है एक दो तीन चार किसमें है, एक दो तीन चार, आपको मालूम चल गया दो नंबर इसका आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा इसमें भी आपसे कॉलम वाला पूछा गया, आपको मालूम है यहां पर देखो अमीबियासिस किससे हुआ, आपको मालूम है स्पेशली अमीबा आता है प्रोटोजोआ में, इसका मतलब चार नंबर। अब देखो चार किसमें है, आपको मालूम है एक में ही है, तो क्यों टाइम वेस्ट करें यार जब मालूम चल रहा है, फिर भी आप मैच करवा ले। और देखो इसमें चार आए, फिर उसके बाद में पूछा गया इसमें फोर आ गया ना, अब ये पूछा गया रिंग वॉर्म, मालूम अभी हाल में मालूम चला है फंगस के द्वारा पांच, तो देखो यहाँ पर पांच आ रहा है। फिर उसके बाद में एलिफेंटिस देखो एक नंबर आ रहा है, तो यार किसी में ही ऐसा नहीं है तो क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो, आपको मालूम है आंसर जा ही रहा है। ए में थर्ड आ जाएगा और बी में सेकंड आ जाएगा, सी में फर्स्ट आ जाएगा, डी में फिफ्थ और ई में फोर्थ आ जाता है। Next, cancer cell do not property of, कौन कैंसर कोशिका की कौन सा लक्षण नहीं है? देखो कॉन्टेक्ट इनिबिशन तो है एक नॉर्मल सेल का, इसका मतलब ये तो नहीं है। फिर है जेनेटिकली स्टेबल, आपको मालूम है कैंसर में यहाँ पर ऑन्कोजीन स्पेशली म्यूटेंट स्टेप में होता है, इसका मतलब जेनेटिकली स्टेबल तो नहीं है। मेटास्टेसिस बिल्कुल ये है, शो करता है, और शॉर्ट लाइफ स्पान ऐसा भी नहीं है, इसका मतलब नाम से ही मालूम चला है यार, तीन नंबर आंसर चला जाएगा। फिर नेक्स्ट देखो, यहाँ पूछा गया एचआईवी संक्रमण होने के उच्च जोखिम निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? Which one of the not include the high risk to like getting HIV infection, कि एचआईवी में कौन शामिल नहीं है? पहला है ऐसा व्यक्ति जो अनेक से यौन संबंध रखता हो, individual who have multiple sexual partner, इससे तो होगा बेटा। एडिक्ट, ड्रग एडिक्ट बिल्कुल है। Take drug by orally, orally आने से गलत हो गया, इसका मतलब कौन सा गलत है? दो नंबर, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। क्योंकि देखो रिक्वायर्ड रिपीटेड ब्लड डिफ्यूजन हो सकता है, ये होता ही है। फिर चाइल्ड में देखो जब आया रोग, संक्रमित माता है उस बच्चे में आएगा, बिल्कुल सही बात है। इसका मतलब मादक पदार्थों का जो मुख्य द्वारा ग्रहण किया गया है उसको सम्मिलित नहीं माना जाएगा। फिर नेक्स्ट देखो, यहां से पूछा गया कौन सा वायरल डिजीज है, बिल्कुल आपको मालूम है, आपको रिप्रोडक्टिव हेल्थ में आपको मालूम है वायरल डिजीज, वहां पर भी आपने पढ़ा है। देखो अब यहाँ रिंग वॉर्म आ गया इसलिए यहाँ गलत हो गया, इसके बाद में यहाँ पर देखो ये वाला आ गया गलत हो गया, फिर ये आ रहा है गलत हो गया, इसका मतलब एड्स, डेंगू और चिकनगुनिया आंसर चला जाता है। बिल्कुल इजी है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद देखो यहाँ से फिर आता है, ये एनसीईआरटी की लाइन है, आप जानते हैं वहाँ फर्स्ट पैराग्राफ में ही मिल जाता है। सेकंड में आप देखते हैं किसके प्रयोगात्मक विधि द्वारा ये थर्मामीटर का उपयोग करते हुए काले पित्त वाले व्यक्तियों का शरीर ताप पर सामान्य को से दशा अच्छे तरल की परिक्रमा को गलत साबित किया, डिस्प्रूव किया। वो disprove the good like hypothesis of the health using like thermometer to demonstrate normal body temperature in person to black bile. आप जानते हैं बेटा विलियम हार्वे जी की बात कर रहा है, इन्होंने ब्लड सर्कुलेटरी को समझाते हुए थर्मामीटर का उपयोग करते हुए समझाया था, इसलिए टाइम वेस्ट करना ही नहीं है, आंसर मालूम चल रहा है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से पूछा गया कि अधिकांश रोगों का परीक्षण रोगों के लक्षणों को देखकर किया जाता है, इनमें कौन सा अमीबियासिस का लक्षण दर्शाता है? अब ये है कहने का मतलब एमीबियासिस में कौन कौन से, देखो नोजल कंजेक्शन आते ही यहां से गलत हो गया है। यहां पर देखो दूसरा, यहां पर हाई फीवर की स्टेप है, आप देखते हैं होता है लेकिन इतना यूं नहीं है। मेन जो एनसीईआरटी में लिखा डिफिकल्ट रेस्पिरेशन फिर गलत हो गया है। फिर देखो क्या क्या आंसर आएगा, कॉन्स्टिपेशन हुआ, सही बात है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है।
यहाँ एब्डोमिनल पेन होगा, बिल्कुल सही बात है। क्रैम्प ऐठन से आएंगे, फिर यहाँ ब्लड क्लोट होगा और म्यूकस इन स्टूल। इसका मतलब चार नंबर आंसर जा रहा है। कब्ज, अदर में दर्द, ऐठन, मल में रक्त के थक्के, श्लेष्मा का होना, आंसर चार चला जाता है। बहुत सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखो बेटा, आपने देखा यहाँ से many disease are spread by the insect vector, one such major vector is mosquito which spread all following disease aspect. इस एक को छोड़कर इनमें से कौन सी ऐसी है? देखो कई रोग कीटों के वाहक से होते हैं, इनमें से एक के अतिरिक्त। इसका मतलब देखो ये होता है, ये होता है, ये होता है, इसके मतलब ये नहीं होता है, इसका मतलब आंसर आपका फर्स्ट चला जाता है। आया भी हुआ भी है, ध्यान रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपको मालूम चला, यहाँ से आगे देखो इसको मैच करवाना है, आपको मालूम है, आप मैच करवाते हैं। देखो फर्स्ट बैक्टीरिया है, अब बैक्टीरिया में आपने देखा बेटा हीमोफिलस, इसका मतलब फर्स्ट में आपके पास थर्ड तो ये आया, फिर उसके बाद में दिया इन्फेक्शन ऑफ द लंग्स, आपको मालूम है यहाँ पर आपके पास फर्स्ट आ गया। इसका मतलब फर्स्ट में ही देखो आप तीन और एक किस में आ रहा है। अब देखो यहाँ तो चार है, दो है, तीन है, इसका मतलब फर्स्ट है, यहाँ ये है। फर्स्ट में देखो तीन और एक, इसका मतलब ये भी है और ये भी है, आगे देखना पड़ेगा। अब वायरस है, अब आपको मालूम है वायरस में दो में देखो, दो में राइनो वायरस चार, बिल्कुल चार है, और फिर राइनो वायरस के रूप में ही आप देखते हैं लाइक अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, इसका मतलब इसमें भी है और इसमें भी है। अभी भी फिर आगे देखना पड़ेगा। प्रोटोजोआ है, निश्चित है, प्लाज्मोडियम के स्टेप में तीन में आपके पास एक आया है, इसका मतलब तीन में एक आ रहा है, यहाँ पर भी फिर आगे देखना पड़ेगा कि यहाँ से आपके पास आया क्या, लाइक फीवर विथ चिलिंग, दो नंबर निश्चित है, यहाँ दो नंबर इसी में ही है, इसका मतलब आंसर ये चला जाता है। फिर भी अब एक बचा है तो एक को देख ले। हेलमंथीज में आपको मालूम है यहाँ पर ये स्पेशली बूच एरिया आया, इसका मतलब ये यहाँ पर, और थर्ड में लोअर लिम्स में आपको मालूम है यहाँ सूजन आ जाती है, शोध आ जाता है, इसका मतलब फर्स्ट आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ से आपके पास पूछा गया, दिया हुआ डायग्राम है, इसमें आपको मालूम है एलिफेंटिसिस हो रहा है, इसमें आपसे पूछा गया कितने कथन स्टेटमेंट है या गलत है, यहाँ इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है। अब देखो first like gross deformities in the genital organ, बिल्कुल सही बात है, एलिफेंटेसिस या फाइलेरियासिस सही बात है, वेक्टर इज मेल मॉस्किटो गलत हो गया बेटा। फिर उसके बाद में slowly develop to the chronic inflammation of usually lymphatic vessels of lower limbs, बिल्कुल सही बात है। It caused by the Wuchereria bancrofti, यहाँ आपको मालूम है, बिल्कुल सही बात है। इसका मतलब एक यहाँ पर गलत हुआ है और गलत ही पूछा है, इसका मतलब फर्स्ट आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ से पूछा गया बेटा कि एचआईवी कोई इन्फेक्टेड पर्सन है और उस अवस्था में व्यक्ति को सामान्य एड्स के रोग के लक्षण दिखाई दिए जाते हैं। At which stage of HIV infection does only usually show symptoms of AIDS? Like first, within 5 to 10 days sexual contact as a like infect person, ऐसा नहीं हो सकता। देखो फाइव टू टेन ईयर जो एनसीईआरटी में लाइन है उसकी जगह यहाँ डेज कर दिए। फिर दूसरा कह रहा है when the infection in retrovirus enter into the host cell, इतना जल्दी होना नहीं है। When viral DNA is produced by the reverse transcriptase, ऐसा हो नहीं सकता। तो तुम्हारे पास बचा एक है, इसको ही देखो अब क्या कह रहा है। लाइक कह रहा है when HIV replicate rapidly in the helper T lymphocyte and damage large number of the these cell. बिल्कुल आपको मालूम है टी लिम्फोसाइट की संख्या यहाँ घटती चली जाएगी, इसका मतलब चार आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से पूछा गया सेलुलर ऑन्कोजीन, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है, आपको मालूम है किस रूप से है, तो ये प्रोटो ऑन्कोजीन के रूप में जाना जाता है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, सीधा आंसर है। उसके बाद में देखो बेटा, यहां से पूछा गया इनकरेक्ट स्टेटमेंट, यहां पर कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। यहां कहा गया heat and moisture help the fungal grow, बिल्कुल सही बात है। And which is make the like in skin fold, करता है वो त्वचा के अंदर एक तरह से फोल्ड पाथ। उसके अलावा एज इन जननांगों पे कर देता है। इसके अलावा आप जानते हैं अपने जो पाँव की अंगुलियां होती हैं उनके बीच में यहाँ पर भी वहां स्पॉट बनाने लग जाता है, इसका मतलब ये पहला सही है। निमोनिया एंड सामान्य जुकाम जो है या कॉमन कोल्ड है वो वायु जनित है, ये भी सही बात है। मलेरिया परजीवी हेपेटोसाइट में लैंगिक जनन करता है, देखो ये गलत आ गया। यहाँ पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको मालूम है फीमेल एनाफिलिस में होता है, तो यहाँ पर ये गलत हो जाता है। इसने पूछा है असत्य कथन, तो इसका मतलब तीन number. Parasite of malaria reproduce the sexually hepatocyte hepatocyte cells and cause cycle fever and symptoms, इसका मतलब आपको मालूम है तीन नंबर आंसर चला जाता है इनकरेक्ट स्टेटमेंट के रूप में यहाँ कौन सा गया। फिर देखो नेक्स्ट बेटा, यहां से पूछा गया बेटा कि टाइफाइड बुखार के लिए कौन सा गलत है, which is incorrect for the typhoid fever. अब देखो पहला, pathogen enter in the small intestine like contaminate water and food and intestinal, यहां पर देखो छेद कर देता है ये perforation in these and severe condition of the disease. बिल्कुल सही बात है बेटा कि रोग छोट आंत में यहाँ दूषित जल व भोजन से प्रवेश करता है, गंभीर अवस्था में आंतों में ये छिद्र भी कर देता है। बिल्कुल सही बात है बेटा, आंत में छिद्र कर देता है। फिर कह रहा है उच्च नियत तापमान बुखार, बिल्कुल ये लिखा हुआ है, लेकिन देखो यहाँ पर क्या कर दिया, 39 से 40 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, यहाँ फ़ारेनहाइट कर दिया, इसलिए ये गलत स्टेटमेंट है। फिर उसके बाद में कहा गया यहाँ भूख नहीं लगती है, कब्ज हो जाती है, कॉन्स्टिपेशन, फिर उसके बाद वीकनेस आती है जनरली, ये सिम्टम्स डिजीज, बिल्कुल सही बात है। फिर कह रहा है सल्मोनेला टाइफी होती है, वो एक बैक्टीरिया के रूप में यहाँ पर काम करता है, वो अदर ऑर्गन के लिए ब्लड के फैलता है, बिल्कुल सही बात है। This pathogen infect the stomach, देखो नाम से ही मालूम है यार इंटेस्टाइनल फीवर है, तो इसका मतलब ये नहीं हो सकता। और कॉज कैंसर, देखो यहाँ तो अलग ही हो गया मामला, तो इसका मतलब ये भी गलत है, इसका मतलब बी और सी गलत है, बी और सी इसमें गलत है, इसका मतलब आपके आंसर चला गया ए सी डी यहाँ पर करेक्ट हुआ और बी और ई यहाँ पर कौन सा है, इनकरेक्ट हुआ है। समझ गए होंगे आप। नेक्स्ट देखो बेटा, आपको पूछा गया है यहाँ से कि इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि यहाँ पर ऑप्शन में करेक्ट मैच कर रहा है, मतलब यहाँ सही मिलान कीजिए कौन सा है। पहला है देखो यांत्रिक ज्वर मतलब टाइफाइड, ये साल में टाइफी से होता है, सही बात है। अब देखो ये कह रहा है विद इंस्पायर है, बिल्कुल आपको मालूम है ये दूषित जल या भोजन से होता है, तो इसका मतलब ये तो गलत हो गया। फिर है निमोनिया, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया से होता है, सही बात है। ड्रॉपलेट इन्फेक्शन बिल्कुल सही बात है। एलिफेंटेसिस प्रोचेरिया से होता है, इन्फेक्टेड बाय द फूड, ये गलत हो गया है। फिर मलेरिया प्लाज्मोडियम से होता है, लेकिन ये एनाफिलीज कौन सी मेल, ये गलत हो गया। इसका मतलब तुम्हारे पास बचा ही दो है, जिसके कारण आंसर सही जा रहा है। अब देखो नेक्स्ट बेटा, यहां से आप देखते हैं सहज प्रतिरक्षा के संबंध में सत्य कथन, select the correct statement regarding innate immunity. बहुत ईजी है, आपको मालूम है यहाँ इनेट इम्यूनिटी में हम देखते हैं कौन कौन से, जैसे मान लो ये फिजिकल बैरियर है या फिर फिजियोलॉजिकल बैरियर है या फिर हमारा सेलुलर बैरियर है या साइटोकाइनिन बैरियर है, ये सब इनेट होते हैं। अब ये है जन्मजात, बिल्कुल सही है, ये जन्मजात ही होते हैं, प्रेजेंट बाय बर्थ। दूसरा कह रहा है it protect with the help of antibody. भाई एंटीबॉडी तो आपको मालूम है एक तरह से एक्वायर्ड हो गया, इसलिए इसमें आना नहीं है। फिर यहाँ पर कहा गया produced like intensity immuno response and the substrate attack the antigen, वह प्रतिजन जो अगले आक्रमण के लिए वहां तीव्र अनुक्रिया को दर्शाता है, गलत हो गया ना, ये भी एक एक्वायर्ड के स्टेप में हो गया, एक्वायर्ड के हो गया। अपने और पराये में विभेद की क्षमता, ये भी एक्वायर्ड का हो गया, इसका मतलब आपका फर्स्ट आंसर चला जाता है, यही करेक्ट स्टेटमेंट है बाय बर्थ। नेक्स्ट देखो बेटा, आपसे पूछा गया कि यहाँ पर सेम अभी जो बात कर रहे थे अपन की physical barrier, physiological, cellular, cytokinin, ऐसे प्रश्नों को यूं मैच नहीं करवाना है, आप सामने बिल्कुल लिखे। फिजिकल बैरियर में क्या आता है, देखो mucus and mucosa and skin, तो यहाँ श्लेष्मा प्लस यहाँ पर त्वचा, इसका मतलब एक में एक चला गया। फिजियोलॉजिकल में सेलाइवा एचसीएल, दो आंसर चला जाता है। सेलुलर में पीएमएल जा ही रहा है यहाँ पर तीन नंबर, और साइटोकाइनिन में आपको मालूम है इंटरफेरॉन चार, ये तो सीधा ही है, मतलब एक दो तीन चार किसमें आ रहे हैं, देखो इसमें नहीं आ रहा, इसमें नहीं आ रहा, इसमें इसमें आ रहा है, दो इसमें आ रहा है, चार इसमें आ रहा है, इसका मतलब आपके पास तीन आंसर चला जाता है। आपको टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए बेटा, बिल्कुल आपको मालूम है स्पीड को बढ़ाना है। आप देखते हैं हम पहले सॉल्यूशन करवा रहे थे, बिल्कुल एक एक पॉइंट को समझाते थे, अब तो यहाँ आते आते तो आप खुद भी एक्सपर्ट हो गए हैं, आपको बिल्कुल मालूम हो जाना चाहिए, एक एक लाइन याद हो जानी चाहिए अच्छे मार्क्स के लिए। जो सिली मिस्टेक हुई है उसको ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ते जाएं। नेक्स्ट देखो, यहाँ आपको मालूम चला कोलेस्ट्रॉम के प्रतिरक्षी नवजात को निगलना व अंतः श्वसित किए अंतः श्वसित किए गए प्रतिजनों के विरुद्ध महत्वपूर्ण प्रतिरक्षा प्रदान की जाती है, वह कौन सी प्रतिरक्षा है? Antibody of the colostrum provide the immunity newborn against the like ingest या inhale antigen found of the type of this immunity. इतना बड़ा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है यार, डायरेक्ट यहाँ कोलेस्ट्रम लिखा हुआ है, आपको मालूम है ये किस प्रकार के नेचर के रूप में यहाँ पर काम कर रही है। ये स्पेशली आपको मालूम है बेटा, ये एक तरह से नेचुरल पैसिव इम्यूनिटी के रूप में काम कर जाती है।
सही हो गया होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, एनसीईआरटी की लाइन है बेटा। नेक्स्ट देखो, दिया हुआ डायग्राम है, आपको मालूम है एनसीईआरटी में दिया हुआ है, आप एक भी चीज एनसीईआरटी की नहीं छोड़ सकते। इवन कि मैं तो कहता हूँ साइंटिस्ट की फोटो भी आप अच्छी तरह उसका जो डिस्कवर है वो भी आपको पढ़ना चाहिए, कि बाई चांस आ गया तो, तो यहाँ आपको मालूम है ये जिस डायग्राम दिया हुआ है ये किसका है, बिल्कुल आपको निश्चित मालूम है कैनेबिनॉइड्स का है, इसका मतलब तीन नंबर आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, यहाँ पर आपको मालूम चला क्या पूछा गया है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया बेटा। देखो प्रतिरक्षी में एकल अणु चार पेप्टाइड, आपको मालूम है monomer of the antibody molecules has four peptide. दूसरा है बी लिम्फोसाइट में उत्पन्न परंतु स्मृति। देखो ये वाला पॉइंट मेन देखो आ रहा है ना कि the cell produced antibody बस does not help in the memory, ऐसा हो ही नहीं सकता, मेमोरी तो Best ही है यार ये। नेक्स्ट देखो बेटा, आपके पास आया यहाँ इरिथ्रोजाइलम कोका का नेटिव प्लांट या यहाँ मूल रूप कहाँ का पौधा है बेटा, एनसीईआरटी में साफ लिखा हुआ है दक्षिणी अमेरिका या साउथ अमेरिका। इंपॉर्टेंट है, एक भी पॉइंट एनसीईआरटी का नहीं छोड़ना है। नेक्स्ट देखो, आपने देखा यहाँ पर आपसे पूछा गया प्रतिरक्षी में प्रतिजन बंधन स्थल किसका है, एंटीजन एंड यहाँ antigen binding site in antibodies found between, किसके बीच में होगा, one heavy and one light chain. मालूम है बेटा, सीधा आंसर जा रहा है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट देखो बेटा, इसमें पूछा गया है इसमें एक रासायनिक रूप से यहाँ है जो कि शरीर की क्रियाओं पर प्रभाव डालता है। देखो यहाँ इसमें क्या है, डाई एसिटाइल मॉर्फिन है, बिल्कुल सही बात है, डाई एसिटाइल मॉर्फिन। फिर उसके बाद में क्या करता है यहाँ से कोज, अब ये डिप्रेसिव इफेक्ट यहाँ पर आएगा, इसका मतलब तीन नंबर आंसर जाएगा डाई एसिटाइल मॉर्फिन ऑप्शन। ध्यान रखना एनसीईआरटी की लाइनें हैं यूं की यूं। उसके बाद नेक्स्ट आया, आपसे पूछा गया बेटा contribution to the world form produced by the India in China. देखो ध्यान रखना यहाँ योगदान पूछा गया है पच्चीस परसेंट। अब ये डाटा है यार फिक्स है, इनको याद रखना ही पड़ेगा। फिर नेक्स्ट आप देखते हैं, यहां से आपको मालूम चला पदार्थ जो विषाणु संक्रमित कोशिका द्वारा स्रावित होता है वह असंक्रमित कोशिका से वायरस के संक्रमण को रोकता है। आप अच्छी तरह जानते हो। जैसे ये मान लो सेल है, इसमें मान लो वायरस एंटर कर जाता है, अब वायरस एंटर कर गया, वायरस एंटर करता है पास वाली सेल में, आपको मालूम है इसी वायरस सेल से क्या निकलता है, इंटरफेरॉन। इसका मतलब आपको मालूम है वही सुरक्षा करेगा। तो यहाँ से ये इन्फेक्टेड सेल है, उसके पास वाली से बचना है तो इसके मतलब क्या करना है, तो इंटरफेरॉन आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा, आपके पास आता है वह रोगी जो शल्य चिकित्सा करता है जिसके लिए निम्न में से कौन से दवा बहुत लाभदायक है। भाई सर्जरी की जा रही है, आपको मालूम है उसको पेन नहीं हो, कौन सी इंजेक्ट करेंगे तो आपको मालूम है मार्फिन। बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, ये आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, Gambusia fish can be used by, gambusia का उपयोग किया जाता है। आप अच्छी तरह जानते हो ये मलेरिया मलेरिया जो होते हैं, इनमें जो इनकी लार्वल स्टेज होती है इनको खाने के लिए आपको मालूम है ये मछलियां छोड़ दी जाती है। तो गंबूसिया एक मछली है और ये इस लार्वल स्टेज को खा जाती है। तो मलेरिया जो मच्छर के लार्वा होते हैं आपको मालूम है इनको खा जाती है, तो इसका मतलब ये स्पेशली मलेरिया या biological control of the malaria में उपयोग की गई है। नेक्स्ट देखो आपके पास आया बेटा, अब इसमें आपसे पूछा गया था कि जो बिनाइन ट्यूमर है, हिंदी में बिनाइन ट्यूमर का नाम लिखा हुआ है, किसी को मालूम नहीं हो तो मालूम करें, देखें एनसीईआरटी में। अब आपको मालूम है वास्तविक स्थान पर सीमित होता है, remain conform to original place, ये सही बात है। यहाँ शो फास्ट करो नहीं, फिर कॉज लिटिल डैमेज, बिल्कुल सही, it cause slow metastasis, गलत, इसका मतलब यहाँ ए और सी आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आया माल्ट इज, अब इसका फुल फॉर्म पूछा है, माल्ट क्या है? माल्ट श्लेष्म संवर्ध लसिका उत्तक है, आ सकता है, इंपॉर्टेंट है, या म्यूकोसा एसोसिएट लिम्फेटिक टिश्यू के रूप में काम करता है बेटा। फिर देखो नेक्स्ट, यहां से पूछा गया ड्रग्स के किस समुच्चय का दुरुपयोग कुछ खिलाड़ियों द्वारा अपने प्रदर्शन सुधारने के लिए किया जाता है, कि which set of drugs are misused by the certain sportman. अब देखो क्या था, एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, नारकोटिक है, एनाल्जिक, यहां पर आपको मालूम है एनाबॉलिक स्टेरॉइड और डाययूरेटिक, फर्स्ट ही चला जाता है, ज्यादा सोचने की जरूरत भी नहीं है। अब जबरदस्ती मान लो अपन नीचे देखें कि और कोई मिल जाए, दिख रहा है ना एनसीईआरटी की लाइन है। उसके बाद देखो नेक्स्ट, मलेरिया में ठंड लगना, तेज बुखार आना, एरिथ्रोसाइट साइज हो यानी के अंत में आरबीसी में मुक्त होना साथ जोड़ने वाला पार्ट है, मतलब the chill and the high fever malaria are the associate with the release of, तो आपको मालूम है यहाँ हीमोजोइन वेरी मोस्ट है, एनसीईआरटी की लाइन है, दो नंबर आंसर चला जाता है। फिर देखो बेटा नेक्स्ट, देखो बेटा इसमें पूछा गया है निम्न में से कौन सा एक विड्रॉल सिंड्रोम जो होता है उसके करेक्टर क्या है। एनसीईआरटी की लाइन है, एक भी पॉइंट नहीं छोड़ा हुआ है, एनसीईआरटी बेस्ड है, पूरे लाइन टू लाइन याद होनी चाहिए। अब देखो क्या होता है, देखो यहां पर गैस्ट्राइटिस, इस कारण से ये गलत हुआ है। यहां देखो ये क्या कहा, वात एम्फिसाइमा, मैंने बताया था स्मोकिंग के लिए कि सीमा अगर सिगरेट पीते नजर आ जाए तो सिगरेट से होने वाले डिजीज एम्फाइसीमा, ऐसे याद रखना है, तो ये गलत हो गया। अब बचा आपके पास ये वाला तीनों लाइन, ये तीनों पॉइंट एनसीईआरटी में कि बेचैनी, मितली व पसीना आना, इसका मतलब तीन आंसर यहाँ से चला जाता है। अभी कह रहा है ऑक्सीजन डेफिशिएंसी यहाँ रही है, तो इससे नहीं, यहाँ पर देखो क्रेटिस ऑक्सीजन की कंपी कंपन, इससे बड़ी ये वाला टाइम यूं का यूं आपको मालूम है एनसीईआरटी में लिखा हुआ है एंजाइटी नहीं एंड स्वेटिंग, मतलब बेचैनी, मतली और पसीना आना, तीन नंबर आंसर चला जाता है। ये आपका पक्का सही भी हो गया।
नेक्स्ट देखो, यहां से पूछा गया एक बाह्य अंग प्रत्यारोपण की अस्वीकृति एक के कारण होती है, इससे एक फंगल उपपक्षी बी के उपयोग से रोका जा सकता है। यहां पर ए और बी का रूप, the rejection of the foreign particles के रूप में यहाँ पर ए और दूसरा यहाँ पर बी। तो पहचानिए क्या है ए बी। आपको मालूम है बेटा कि फॉरेन पार्टिकल मतलब कोई अदर ऑर्गन लेते हैं तो ट्रांसफर सी एम आई काम करती है, बिल्कुल सही बात है। ये दो यहाँ पर, इसका मतलब यहाँ तो ये होने नहीं है। फिर यहाँ पर फंगल से साइक्लोस्पोरिन का उपयोग किया गया था, इसका मतलब तीन नंबर आंसर यहाँ से चले जाते हैं, इसका मतलब सी एम आई और साइक्लोस्पोरिन आंसर यहाँ से आ जाता है। नेक्स्ट देखो, फिर पूछा गया a disease which can be easily transmit from the one person to another. सबसे इजी प्रश्न है पेपर का, आपको मालूम है एक दूसरे से फैलने वाला रोग कौन सा होता है, कम्युनिकेबल या इन्फेक्शनल डिजीज के रूप में जाना ज्यादा है। नेक्स्ट देखो बेटा, आपसे पूछा गया इसमें कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए और कितने सही हैं या किस रूप से हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए, सारे पढ़ने हैं। क्या है endocrine and neural system and endocrine system जो होते हैं वो हमारे इम्यूनो रेस्पॉन्स को इन्फ्लुएंस करते हैं या प्रभावित करते हैं। सही बात है, एनसीईआरटी की लाइन है। मन और मानसिक स्थिति स्वास्थ्य को प्रभावित करती है। Mind and mental state can effect of the health, बिल्कुल आपको सही बात। फिर कह रहा है हेल्थ जो होती है वो स्पेशली इफेक्टेड बाय, देखो ये जेनेटिक्स में जेनेटिक डिसऑर्डर होना, इन्फेक्शनल होना, लाइफ स्टाइल, तीनों एनसीईआरटी में पैराग्राफ में दिए हुए हैं और उसको एक सेंटेंस में बना दिया है। उसके बाद में पूछा गया है health does simplify mean only absence of disease, ये साफ लिखा हुआ है। ये हेल्थ का मतलब ये नहीं है कि बंदे में कोई बीमारी नहीं है और वो स्वस्थ है, नहीं, इसका मतलब ये वाला स्वास्थ्य का अर्थ केवल बीमारी का अभाव है, नहीं भाई। इसका मतलब यहाँ आपको मालूम है, यहाँ एक दो तीन, ये तीनों स्टेटमेंट आपको बिल्कुल सही करके शो कर रहे हैं। फिर नेक्स्ट देखो, यहां से पूछा गया बेटा मेरी मेलॉन्स नाम किस रोग से संबंधित है? अच्छी तरह जानते हो, एनसीईआरटी में लाइन लिखी हुई है, इसका नाम पहले ये था और बाद में इसको टाइफाइड मेरी का नाम किया गया, टाइफाइड मेलोन के रूप में। तो इसका मतलब इसका आंसर फर्स्ट ही चला जाता है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। उसके बाद देखो नेक्स्ट, यहां से पूछा गया बेटा आइडेंटिफिकेशन ए बी सी डी, ऐसे प्रश्न आए तो बेटा नाम पहले लिख लेना चाहिए जिससे मैच हो जाए। देखो ये हुआ हेवी चेन, ये हुआ लाइट चेन, ये हुआ एंटीजन बाइंडिंग साइट, और यहां पर ये हुआ है यहाँ पर डाई सल्फाइड बॉन्ड। अब देखो मैच करवाते हैं, ए पे हेवी चेन, बी पे लाइट चेन, सी पे एंटीजन बाइंडिंग और डी पे डाइसल्फाइड। फर्स्ट आंसर ही चला जाता है बेटा, इसलिए ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। फिर नेक्स्ट आता है यहाँ से देखो एनसीईआरटी में लिखा नीली क्रांति का संबंध किससे है? अपन ने कहा कि blue revolution is for increase in, बिल्कुल मछली या फिश प्रोडक्शन के लिए इसका उपयोग किया जाता है, मछलियों के उत्पादन में इसकी क्षमताएं बढ़ती है। नेक्स्ट देखो बेटा, वेरी मोस्ट है ये वाला, monoclonal antibody used in treatment of cancer induced in, cancer के उपचार में ली जाने वाली मोनोक्लोनिक प्रतिरक्षी किसमें सम्मिलित है? आप जानते हो बेटा रेडियोथेरेपी नहीं हो सकता, कीमो में यहाँ केमिकल्स हो गए, सर्जरी नहीं हो सकता, जहाँ एंटीबॉडी का नाम आया इसका मतलब इम्यूनो सिस्टम से रिलेटेड हो गया, तो उसको क्या देंगे, इम्यूनोथेरेपी दी जाती है। नेक्स्ट देखो, यहां से पूछा गया बेटा cancer is generally cause due to the mutation of, आपको मालूम है ना यहाँ प्रोटो ऑन्कोजीन यहां से म्यूटेंट हुए, फिर किसमें हुए, ऑन्कोजीन में, फिर एंड इनएक्टिवेटेड ऑफ the किसको, ट्यूमर सुप्रेसर जीन, जहां ट्यूमर सुप्रेसर जीन वाला पॉइंट आ जाता है, इसका तीन आंसर चले जाते हैं। सीधा सीधा है, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। और यहाँ आते आते तो आप वैसे ही एक्सपर्ट हो गए। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ पूछा गया कि किशोरों में शराब तथा ड्रग्स के दुरुपयोग रोकने व नियंत्रण के लिए इनमें से कौन सा उपयोगी नहीं है। जो बंदे मान लो गलती से, आपको मालूम है ये पीरियड ही ऐसा है, तनाव और तूफान का पीरियड माना गया इसको, इसमें बच्चा अपनी ज्यादा मन मर्जी करता है। पहला है साथियों के दबाव से बचे। आपको मालूम है उपयोगी नहीं है ये, तो उपयोगी है साथियों के दबाव से बचे। मान लो दोस्त, चार दोस्त बैठ गए हैं, एक ही किसी की कोई कमी है, उसको डरा देता है या अपनी कसम दे देता है कि नहीं तुझे पीना ही पड़ेगा, मेरे लिए एक घूंट पी ले, ऐसे करके, तो इसका मतलब इसके अवॉइड अंडर पीयर, इसका मतलब ये तो एजुकेशन एंड काउंसलिंग, आपको मालूम है शिक्षा और परामर्श, बिल्कुल आपको बिल्कुल इनसे मालूम होना चाहिए। माता पिता तथा साथियों की मदद लेनी चाहिए, यहाँ पर बिल्कुल आपको मालूम है पेरेंट्स और पीयर्स के साथ लेना चाहिए। फिर ये कह रहा है खतरों के संकेतों को देख अनदेखा, देखो यहाँ देखा और अनदेखा, अनदेखा करते हुए चिकित्सक की सहायता। अब आप सोचो चिकित्सक के पास गया, डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने दवाई दी, बता दिया डॉक्टर ने कि ज़्यादा अल्कोहल लेगा तो लीवर खराब हो सकता है, उसको वो देख ही नहीं रहा है, इसका मतलब वो पीते जा रहा है, तो इसका मतलब इस वाले पॉइंट का कोई रिलेशन नहीं है, यहाँ नोट स्टेप आया है ना, तो इसका मतलब चार नंबर आंसर चला जाता है। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ से आपसे पूछा गया अगर किसी डॉक्टर को रोगी के निम्न लक्षण दिखाई देते हैं, मान लो एक पेशेंट आता है डॉक्टर के पास और डॉक्टर देखता है कि इसमें इंटरनल ब्लीडिंग हो रही है, मस्कुलर पेन हो रहा है, फीवर भी है, ब्लड की कमी मतलब एनीमिया हो रहा है, ब्लॉकेज ऑफ इंटेस्टाइनल पैसेज उसमें भी हो रहा है, निश्चित सारे करेक्टर एनसीईआरटी में देखेंगे बेटा, सारे के सारे आपको किसमें एसकेएस में मिल जाते हैं, इसलिए ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। यहाँ देखो एक मांसपेशियों में दर्द, मस्कुलर पेन हुआ, इंटरनल ब्लीडिंग हुई, बुखार हुई, एनीमिया हुआ, ये सारी चीजें तो एसकेएस डिजीज के रूप में जान ली जाती है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ से आपके पास है which of the following organism is mainly related with AIDS, very most है, निम्न में से कौन सा संगठन एड्स से संबंधित है। एनसीईआरटी में बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है नाको, फुल फॉर्म भी याद होनी चाहिए। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से पूछा गया एक रोगी को उपार्जित प्रतिरक्षा न्यूनता सिंड्रोम, ये एड्स का हिंदी है उपार्जित प्रतिरक्षा सिंड्रोम, मतलब एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम, मतलब एड्स, यहां से सफर कर रहा है। Which technique will used, like हम कहते हैं कि यहाँ पर कौन कौन सी टेक्निक, एक स्क्रीनिंग टेस्ट और पुष्टि, मतलब कंफर्मेटिव टेस्ट कौन कौन से आप अच्छी तरह जानते हैं। विडोल टाइफाइड से हो गया, चलो ये होना नहीं है। एलिसा व वेस्टर्न बिल्कुल सही है, ये एलिसा है वो एक तरह से स्क्रीनिंग, और दूसरा यहाँ पर पूछा गया यहाँ वेस्टर्न ब्लॉटिंग, ये दोनों ही आंसर, तो एलिसा बस ये वाला आंसर यहाँ चला जाता है। नेक्स्ट यहाँ से आपने देखा यकृत का सिरोसिस किसके लंबे समय तक के अंतर्ग्रहण से होता है? The cirrhosis of liver is caused by the chronic intake like alcohol. आप जानते हैं बेटा अच्छी तरह कि अल्कोहल लेने से लीवर खराब होता है, एनसीईआरटी में साफ लिखा हुआ है, उससे क्या बोलते हैं, सिरोसिस ऑफ लीवर के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से पूछा गया है निम्न तकनीकों में से कौन सा आंतरांगों के कैंसर का पता लगाने के लिए सबसे सुरक्षित है? मतलब यहाँ इंटरनल ऑर्गन मतलब कैंसर का पता लगाने के लिए सबसे यहाँ पर जो पूछा गया है सुरक्षित है या सेफ है, तो एमआरआई। एनसीईआरटी की लाइन है, आप ध्यान रखें, ज्यादा विचार करने की जरूरत नहीं है। मुझे पक्का उम्मीद है कि इसमें पेपर में फुल में से फुल मार्क्स आए होंगे, अंत भला तो सब भला, है ना। अब आपको टेंशन करने की जरूरत नहीं है, तैयारी आपकी है, बस आप तैयारी जो टेस्ट CLC करवा रही है, बॉस जैसा बोल रहे हैं वैसा वैसा आप करते जाओ, निश्चित है सफलता निश्चित मिलेगी आपको। फिर देखो नेक्स्ट, यहां से आया लिम्फोइड ऑर्गन MALT के रूप में पाचन, श्वसन, उत्सर्जन म्यूकोसा के भीतर मौजूद होती है। MLT शरीर के कुछ लिम्फोइड ऊतकों का भाग बनाती है। भाई लिम्फोइड ऑर्गन है यहाँ पर, ये डायरेक्ट भी पूछा गया था 2017-18 में, आपको मालूम होगा कि MLT कितना परसेंट होता है, तो 50%। इसको ऐसे घुमा के भी पूछ सकता है कि लिम्फोइड ऑर्गन में माल्ट जो होता है उसमें के रूप में पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, है ना, इनमें माल्ट की परसेंट कितनी होती है, तो 50%। बिल्कुल lymphoid organ are also present within the mucosa, digestive, respiratory and excretory tract and MALT with control. इतना बड़ा पढ़ने की जरूरत नहीं है यार, माल्ट का नाम आ रहा है, इसका मतलब 50% आपने पहले से ही अच्छी तरह एनसीईआरटी में पढ़ रखा है, लाइन है, ठीक है। और मुझे उम्मीद है काफी अच्छा पेपर हुआ होगा, इसमें कोई भी आपको मिस्टेक नजर नहीं आई होगी। सिली मिस्टेक होती रहती है बेटा, टेंशन करने की जरूरत नहीं है। साउंड करो अपनी फिजिक्स को, केमिस्ट्री के जितने भी आपके मान लो चैप्टर हैं उनमें से कोई टॉपिक रह रहा हो, प्रॉब्लम काउंटर पे जाके पूरा समझे। और वैसे भी आप जानते हैं CLC आपके साथ बिल्कुल जी जान से लगी हुई है, पूरे पेपर एनसीईआरटी Best बना रही है। और जब आप इतने पेपर दे रहे हो, इतने क्वेश्चन सोल्व कर चुके हो, यहाँ आते आते तो आप वैसे ही एक्सपर्ट हो जाते हो। फिर भी देखो पढ़ना है, भूलना निश्चित है, इसमें कोई ये नहीं सोचना है कि मैं तो पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ भूल जाती हूँ। बेटा स्वाभाविक है, सब भूलते हैं, सब पढ़ते हैं, बार बार पढ़ना पड़ता है, उसके लिए तैयार रहे हैं आप। और वैसे भी CLC में आपको मालूम है एक पहला एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें आपको मालूम है इतने पेपर होने के बाद जहां वीडियो सॉल्यूशन होते हैं, उसके अलावा पहला एक इंस्टीट्यूट है जिसमें रात को साढ़े बारह बजे तक या एक बजे तक आपको मालूम है यहाँ बॉस स्वयं खुद बैठकर आपको वॉच करते हैं, एक एक स्टूडेंट को देखते हुए कौन तैयार किस तरीके से हो रहा है, और जहां आपको कमी नजर आती है एक पेरेंट्स की तरह आपको प्रत्येक फैकल्टी समझाने के लिए तैयार रहती है। इसलिए टेंशन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सफलता प्राप्त करने वाले अलग से कोई काम नहीं करते, अलग हटकर करते हैं, और CLC ऐसा कर रही है। जय CLC, thank you.
Hello student, myself Rahul Mishra, team botany CLC Sikar. आज हम यहाँ डिस्कस करेंगे डीसीएम, जो एक CLC की एक यूनिक कॉन्सेप्ट है, उसमें 42 नंबर का पेपर जिसमें हम बॉटनी सब्जेक्ट को आज हम यहाँ डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं हम यहाँ क्वेश्चन नंबर 61 से आपको दे रखे हैं। तो यहाँ 61 नंबर क्वेश्चन देखिए, दिए गए चित्र के संदर्भ में सही विकल्प को चुनिए, यानी कि select correct one with respect to given figure. सबसे पहला आता है यहाँ पर, यह छड़ाकार जीवाणु है। तो आपको ये चित्र दे रखा है, जब आप एनसीईआरटी में देखेंगे तो यहाँ एनसीईआरटी में आपको बता रखा है कि ये किसका है, एडिनो वायरस का है। ये जीवाणु लिख रखा है फर्स्ट ऑप्शन में, तो ये यहाँ नहीं होगा फर्स्ट ऑप्शन। तो देखिए रॉड शेप्ड बैक्टीरिया, ये रॉन्ग हो गया, किसका है, वायरस का। यह एडिनो वायरस है जो श्वसनीय संक्रमण का कारण है, ये बिल्कुल राइट है। Adeno virus that cause respiratory infections. Third option, यह छड़ाकार विषाणु है जो मोजेक रोग उत्पन्न करता है। सबसे पहली बात तो ये एडिनो वायरस है जो एनिमल वायरस है, तो प्लांट में ये रोग उत्पन्न नहीं करता, तो ये गलत हो गया, ठीक है। तो ध्यान रखना, rod shaped virus that cause mosaic disease, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। फोर्थ देखिए, यह एडिनो वायरस है जो पादप पर्णों के कुंचन तथा बेलन का कारण है, ये भी रॉन्ग है। अभी मैंने आपको क्लियर किया, एडिनो वायरस एक एनिमल वायरस है जो प्लांट को इन्फेक्ट नहीं करता। तो देखिए फोर्थ ऑप्शन क्या हो गया, wrong. Adeno virus that cause curling and rolling of plant leaves. तो ध्यान रखना इसका हमारा सही आंसर कौन सा जाएगा, आंसर सेकंड। नेक्स्ट यहां हम डिस्कस करते हैं 62 नंबर, प्रोटोजोआ जीवाणु कवक टीएमबी विरोइड्स क्यू बीटा जीवाणु भोजी, ये आपको कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं like protozoa, bacteria, fungi, TMV, viroids and Q beta bacteriophage. इसमें से आपको सिलेक्ट करना है कि कौन-कौन से सूक्ष्म जीव के यानी कि माइक्रोब्स के एग्जाम्पल हैं। तो अगर आप एनसीईआरटी में देखेंगे क्लियर बोल रखा है यहाँ, अगर हम देखें प्रोटोजोआ को भी माइक्रोब्स में काउंट करते हैं, जीवाणु, कवक और वायरस, टीएमवी भी वायरस है, क्यू बीटा जीवाणु भोजी भी वायरस है, इसके अलावा विरोइड्स, यानी कि आप कहोगे ये सभी के सभी क्या होंगे, माइक्रोब्स में इंक्लूड किए जाते हैं। तो कितने हो गए यहाँ पर नंबर सिक्स, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा फोर। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर सिक्सटी थ्री, कौन सा एक संक्रामक कारक है जो केवल प्रोटीन का बना है, यानी कि ऐसा इन्फेक्शियस एजेंट हमें बताना है जो ओनली किसका मेड, किसका बना है, प्रोटीन का बना है। तो देखिए यहाँ पर विषाणु यानी कि वायरस, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है क्योंकि वायरस किस किस का बना होता है, genetic material like DNA and DNA और आरएनए के साथ साथ इसमें प्रोटीन होती है। विरोइड्स, अगर हम विरोइड्स की बात करें ये भी नहीं होगा क्योंकि ये किसका बना है, आरएनए का, तो विरोइड्स भी हमारा रॉन्ग ऑप्शन है। प्रियॉन्स, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है हमारा। प्रियॉन किसके बने होते हैं, प्रोटीन के बने होते हैं। और एल ए बी यानी कि लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, बैक्टीरिया है, इसमें कई सारे बायोमोलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, तो करेक्ट आंसर आएगा प्रियॉन, यानी कि आंसर थर्ड। नेक्स्ट सिक्सटी फोर, सूक्ष्म जीव जैसे जीवाणु तथा कई कवक यानी कि microbes like bacteria and many fungi can. अब हमें ये बताना है ऑप्शन देखकर, तो देखिए पोषक माध्यम पर वृद्धि नहीं कर सकते, क्या जीवाणु और कई कवक पोषक माध्यम पर वृद्धि नहीं कर सकते? गलत है, हमने पढ़ रखा है माइक्रोब्स लाइक बैक्टीरिया और फंजाई को हम कल्चर मीडियम पर या संवर्धन माध्यम पर ग्रोथ करा सकते हैं, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। तो देखिए क्या लिखा है, not be grown on nutritive medium, ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। सेकंड देखिए, पोषक माध्यम पर वृद्धि कर सकते हैं, बिल्कुल सही है, लेकिन आगे देखते हैं हम, तथा इनकी निवह को नग्न आंखों से देखा जा सकता है, ये बिल्कुल राइट आंसर आएगा इसका, यानी कि मैनी बैक्टीरिया एंड ये bacteria and many fungi can be grown on nutritive medium and their colonies can be seen with naked eye, तो ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। थर्ड देखते हैं हम, संवर्धन माध्यम पर वृद्धि नहीं करते, ये गलत हो गया, क्योंकि जीवाणु और मैनी फंजाई जो होती हैं वो संवर्धन माध्यम पर वृद्धि करते हैं, जबकि यहाँ बोल रखा है वृद्धि नहीं करते। तो ध्यान रखना ये क्या बोल रखा है, not be grown on culture medium, wrong हो गया। फोर्थ देखिए, पोषक माध्यम पर वृद्धि कर सकते हैं तथा इनकी निवह को नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। एनसीईआरटी क्लियर बोलती है कि अगर बैक्टीरिया फंजाई इनको आप कल्चर मीडियम पर ग्रो कराते हैं तो इनकी कॉलोनी जब बनती है तो उस कॉलोनी को हम नग्न आंखों से यानी कि नेक्ड आई से उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया। तो हमारा जो राइट आंसर आएगा इस क्वेश्चन का वो कौन सा है, आंसर सेकंड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 65, दुग्ध को दही में परिवर्तित करते हैं। इसमें कुछ स्टेटमेंट दे रखे हैं और आपसे क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन से लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया यानी कि एल ए बी के लिए सही हैं, यानी कि हमें एल ए बी के रिस्पेक्ट में करेक्ट यहां पर स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना है। तो देखिए पहला क्या है, दुग्ध को दही में परिवर्तित करते हैं, बिल्कुल राइट है। एल ए बी क्या करते हैं, मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करते हैं, तो पहला ऑप्शन एल ए बी के रिस्पेक्ट में सही है। अम्ल उत्पादित करते हैं जो दुग्ध प्रोटीन को स्कंदित करता है, बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। यानी कि ये जो एल ए बी बैक्टीरिया है ये लैक्टिक एसिड एक अम्ल है या एसिड है उसका प्रोडक्शन करते हैं और यही लैक्टिक एसिड मिल्क प्रोटीन को क्या कर देता है, यहाँ पर कोएगुलेट कर, कर देता है। तो ये भी स्टेटमेंट कैसा है, राइट है। अगला देखिए, मात्रात्मक रूप से विटामिन ए को दही में बढ़ाते हैं, गलत है। आपने एनसीईआरटी में पढ़ा होगा कि ये एलएबी विटामिन बी ट्वेल्व को इंक्रीज करते हैं, तो यहां पर ध्यान रखना quantitatively increase vitamin A in curd, wrong statement हो गया। फोर्थ देखिए, दुग्ध प्रोटीन के सभी पेप्टाइड बंधों को तोड़ते हैं, ये भी रॉन्ग है। Break all peptide bonds of milk protein, ध्यान रखना क्लियर एनसीईआरटी में दे रखा है कि एलएबी जो लैक्टिक एसिड का प्रोडक्शन करते हैं ये लैक्टिक एसिड आगे जाकर मिल्क प्रोटीन को पार्शियल डाइजेशन करता है, यानी कि उसको कंप्लीटली डाइजेस्ट नहीं करता। जबकि यहां क्या बोल रखा है कि सभी पेप्टाइड बंधों को तोड़ देता है, ठीक है। तो ध्यान रखना ये स्टेटमेंट रॉन्ग हुआ। तो इस हिसाब से सही स्टेटमेंट कौन-कौन से हैं, ए और बी। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, fourth, only A and B.
नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 66, ढीला ढाला आटा जिसका उपयोग आहार जैसे डोसा और इडली बनाने में किया जाता है वह किसके द्वारा किण्वित होते हैं। ध्यान रखना क्या पूछा गया है कि ये जो डोसा और इडली बनाने के लिए जो डफ का हम यूज करते हैं उस डफ को किस के थ्रू, किस माइक्रो ऑर्गेनिज्म के थ्रू हम फर्मेंट कराते हैं। तो ध्यान रखना क्लियर बोल रखा है एनसीईआरटी ने कि ये जीवाणु द्वारा फर्मेंट होते हैं, यानी कि इसमें कौन पार्टिसिपेट करेंगे, बैक्टीरिया। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, थर्ड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 67। यहां बोला गया है किण्वक के बारे में, यानी कि फर्मेंटर्स के बारे में हमें करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। तो देखिए किण्वक का उपयोग केवल प्रतिजैविकों और एथेनॉल के उत्पादन में होता है, गलत हो गया, क्योंकि इस किण्वक का उपयोग हम डिफरेंट टाइप के अदर जो एसिड्स होते हैं उनके प्रोडक्शन में भी हम इसका यूज करते हैं, जबकि यहाँ क्या बोल रखा है, only production of antibiotic and ethanol. तो ये कैसा हो गया स्टेटमेंट, रॉन्ग। नेक्स्ट देखिए, किण्वक का उपयोग बहुत से उत्पादों के संश्लेषण में होता है जो मनुष्य के लिए मूल्यवान नहीं होते। ध्यान रखना ये गलत बोल रखा है, क्योंकि यहाँ जब आप एनसीईआरटी पढ़ोगे क्लियर लिख रखा है कि जो प्रोडक्ट हम फर्मेंटर में बनाते हैं वो ह्यूमन के लिए यूजफुल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला गया है, not valuable to human beings, wrong हो गया। थर्ड ऑप्शन देखिए, किण्वक का उपयोग बिना सूक्ष्म जीवीय क्रिया के उत्पादों के बड़े पैमाने पर उत्पादन में होता है, यह भी रॉन्ग है। इन किण्वक के अंदर या फर्मेंटर्स के अंदर हम माइक्रो, माइक्रोबियल एक्शन कराते हैं, लाइक जैसे यहां पर अगर हमें एथेनॉल प्रोड्यूस कराना है, ठीक है, इथाइल एल्कोहल, तो उसके लिए हमें सैक्रोमाइसिस सेरेविसी यानी कि ईस्ट जो एक माइक्रोब्स है उसका यूज करना पड़ता है। तो आप ये नहीं कह सकते कि विदाउट माइक्रोब्स के हम जो उत्पाद है उसको बड़े पैमाने पर बनाते हैं। अगला देखिए फोर्थ, किण्वक बड़े बर्तन हैं जिसका उपयोग उत्पादों के बड़े पैमाने पर उत्पादन में किया जाता है। ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है, क्योंकि फर्मेंटर्स क्या है, लार्ज वेसल्स हैं जिनका यूज किसमें किया जाता है, लार्ज स्केल पर डिफरेंट प्रोडक्ट्स को फॉर्म करने में किया जाता है। तो यहां पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर फोर। चलिए नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन 68, कौन सा एक विकल्प केवल किण्वित रस के आसवन द्वारा उत्पादित एल्कोहलिक पेय रखता है, यानी कि which one option contain only alcoholic beverage produce by distillation of fermented broth. यहां पर अगर हम एल्कोहलिक बीवरेज यानी कि एल्कोहल युक्त पेय पदार्थ के उत्पादन की बात करें तो दो, दो टाइप से प्रोड्यूस हो सकते हैं। यहाँ एक तो होता है विदाउट डिस्टिलेशन और विदाउट डिस्टिलेशन के दो यहाँ पर एल्कोहलिक बीवरेजेस बनते हैं। कौन-कौन से हैं? पहला आता है बियर और दूसरा इसमें आता है वाइन। तो बियर एंड वाइन। जबकि विथ डिस्टिलेशन के यहाँ पर कौन-कौन से प्रोडक्ट बनते हैं? दो प्रोडक्ट बनते हैं, कौन-कौन से हैं? विस्की, ब्रांडी एंड रम। तो आपको क्लियर दिख गया होगा क्या पूछा गया है डिस्टिलेशन के साथ, तो कौन सा आंसर आएगा हमारा? विद डिस्टिलेशन वाला, यानी कि whisky, brandy and rum. Answer आ जाएगा सेकंड। तो ध्यान रखना आंसर है सेकंड। चलिए नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 69 नंबर क्वेश्चन। देखिए क्या बोला गया है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक पेनिसिलिन के संदर्भ में सही है? तो ध्यान रखना which one of the following statements correct with respect to penicillin. पहला देखिए, यह अलेक्जेंडर फ्लेमिंग द्वारा खोजी गई, ये बिल्कुल राइट है, लेकिन आगे देखिए क्या बोला गया है, जब वह स्टेफाइलोकोकस कवक पर कार्य कर रहे थे। यहां पर रॉन्ग दे दिया क्योंकि स्टेफाइलोकोकस कवक नहीं है बल्कि क्या है, बैक्टीरिया है। तो ध्यान रखना, discovered by Alexander Fleming while working on fungus Staphylococcus, wrong statement है। दूसरा देखिए, अर्नेस्ट चेन तथा हावर्ड फ्लोरे ने इसके प्रभावशाली प्रतिजैविक के रूप में पूर्ण क्षमता की पुष्टि की, बिल्कुल राइट है। Its full potential as an effective antibiotic was established by Ernest Chain and Howard Florey. Third देखिए, इसका उपयोग प्रथम विश्व युद्ध में घायल अमेरिकी सिपाहियों के उपचार में व्यापक रूप से किया गया। गलत है, क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध नहीं था बल्कि कौन सा था, वर्ल्ड वॉर सेकंड। यहां पर बोला गया है वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। यह अकस्मात रूप से नहीं खोजी गई, गलत है। इसकी डिस्कवरी बाय चांस हुई थी क्योंकि वो काम तो कर रहे थे स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया पर, लेकिन अचानक उन्हें, उन्होंने किसकी डिस्कवरी की थी, यहाँ पर पेनिसिलिन की डिस्कवरी कर दी थी। तो आप कह सकते हो ये डिस्कवर्ड बाय चांस ही हुआ था, लेकिन यहाँ बोला गया है नॉट, तो ये रॉन्ग हो गया। तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा सेकंड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 70 नंबर क्वेश्चन। तो देखिए, सही सुमेलित युग्म को चुनिए, यानी कि सिलेक्ट करेक्टली मैच्ड पेयर। पहला देखिए, एस्परजिलस नाइगर सिट्रिक एसिड, ये बिल्कुल राइट है, एस्परजिलस नाइगर और सिट्रिक एसिड, क्योंकि सिट्रिक एसिड का प्रोडक्शन कौन करता है, एस्परजिलस नाइगर। नेक्स्ट देखिए, एसिटोबैक्टर एसिटाई लैक्टिक एसिड, ये रॉन्ग है, लैक्टिक एसिड का प्रोडक्शन करता है लैक्टोबेसिलस।
क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम एसिटिक अम्ल गलत है, क्योंकि क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम करता है ब्यूटाइरिक एसिड का, तो ध्यान रखना Acetobacter aceti lactic acid wrong match है ये। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम ये भी रॉन्ग मैच है। लैक्टोबैसिलस ब्यूटायरिक एम या लैक्टोबैसिलस ब्यूटायरिक एसिड ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो अगर हम यहाँ देखें तो सही आंसर क्या आएगा इसका, फर्स्ट। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 71 नंबर क्वेश्चन। तो देखिए कौन सा एक जैव सक्रिय अणु कवक द्वारा उत्पादित होता है तथा अंग प्रत्यारोपित रोगियों में उपयोग किया जाता है। यहां अगर हम देखें साइक्लोस्पोरिन ए, करेक्ट आंसर आएगा। साइक्लोस्पोरिन ए किसके द्वारा उत्पादित होता है यहाँ पर, कवक, और इस कवक के द्वारा जो उत्पादित साइक्लोस्पोरिन ए है इसका उपयोग हम किसके रूप में करते हैं यहाँ पर, ये अंग प्रत्यारोपित रोगियों में इम्यून सिस्टम को सप्रेस करने में करते हैं, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, इम्यूनो सप्रेसिव ड्रग भी हम इसको कहते हैं। 72 स्ट्रेप्टोकाइनेज का उपयोग निम्न को हटाने में किया जाता है, यानी कि streptokinase is used to remove. अब देखिए ये जो स्ट्रेप्टोकाइनेज है एक बैक्टीरिया है स्ट्रेप्टोकोकस, उससे ये प्रोड्यूस होता है और यहाँ पर इस उपयोग किसमें किया जाता है, रक्त वाहिकाओं में जो थक्का जम जाता है यानी कि ब्लड क्लॉट, उस क्लॉट को हटाने में किया जाता है। तो ध्यान रखना it is use to remove blood clots from the blood vessels. तो आंसर क्या आएगा इसका, सेकंड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 73। तो देखिए म्यूनिसिपल व्यर्थ जल यानी कि म्यूनिसिपल जो वेस्ट वाटर है उसके रिस्पेक्ट में हमें सही कथन को चुनना है। पहला देखिए अकार्बनिक पदार्थों की बड़ी मात्रा रखता है, गलत है। इसमें अकार्बनिक पदार्थ यानी कि इनऑर्गेनिक मैटर लार्ज अमाउंट में नहीं पाए जाते। केवल रोग उत्पन्न करने वाले जीवाणु रखता है, गलत है। इसमें ऐसे भी होते हैं जो, सॉरी इसमें बोला है रोग उत्पन्न ना करने वाले जीवाणु रखता है, ये गलत है, क्योंकि यहाँ पर नॉन पैथोजेनिक के साथ साथ कौन से होते हैं, पैथोजेनिक बैक्टीरिया भी यहाँ पाए जाते हैं। प्राकृतिक जल स्रोतों में कोई नुकसान नहीं पहुंचाता यदि इसे प्राकृतिक जल स्रोतों में सीधे विसर्जित किया जाता है। Does not cause any harm on natural water bodies if it is discharged directly into natural water bodies. Wrong है। आपको पता है म्यूनिसिपल वेस्ट वाटर कैसा होता है, पॉल्यूटेड वाटर, और इस पॉल्यूटेड वाटर को जब हम डायरेक्टली किसी फ्रेश वाटर बॉडी में अगर हम इसको डिस्चार्ज कर देते हैं तो उसमें पॉल्यूशन होने लगता है और हार्मफुल कंडीशन क्रिएट करता है। तो ये रॉन्ग हो गया स्टेटमेंट।
फोर्थ देखिए, एसटीपी में उपचार के बाद कम प्रदूषित हो जाता है, ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट दे रखा है, becomes less polluting after treatment in STP. तो ध्यान रखना ये राइट है, क्योंकि एसटीपी यानी कि सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, जहां पर सीवेज वाटर या म्यूनिसिपल वेस्ट वाटर का हम क्या करते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं, और जब इसमें पॉल्यूशन कम हो जाता है तब हम इसको किसी वाटर बॉडीज में डिस्चार्ज करते हैं। तो इसका आंसर आएगा फोर। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं सेवेंटी फोर, सूक्ष्म जीव जो एसटीपी में व्यर्थ जल का उपचार करते हैं वे होते हैं, यानी कि microbes that treat waste water in STP are. तो क्लियर एनसीईआरटी ने बोल रखा है एसटीपी में जो माइक्रोब्स हम यूज करते हैं वो कौन से होते हैं, वहां पर पार्टिसिपेट करने वाले माइक्रोब्स हेट्रोट्रॉपिक यानी कि विषम पोषी टाइप के होते हैं। तो आंसर क्या आ गया इसका, थर्ड। नेक्स्ट आता है सेवेंटी फाइव, एसटीपी में प्राथमिक उपचार में सम्मिलित है, यानी कि जब हम सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में पॉल्यूटेड वाटर या म्यूनिसिपल वेस्ट वाटर को ट्रीट करते हैं तो उस टाइम पर प्राइमरी ट्रीटमेंट में कौन-कौन सी प्रोसेस इन्वॉल्व होगी। तो देखिए यहाँ पर शीतवालुकाश्म को अनुक्रमिक निस्यंदन द्वारा हटाना गलत है, क्योंकि यहाँ पर शीतवालुकाश्म को हम निस्यंदन द्वारा नहीं बल्कि अवसादन द्वारा हटाते हैं, सेडिमेंटेशन द्वारा। तो देखिए क्या बोला गया है, removal of grit by sequential filtration, wrong हो गया क्योंकि ग्रिट को तो हम सेडिमेंटेशन से हटाते हैं। सेकंड देखिए, रासायनिक उपचार तथा अवसादन गलत है, प्राइमरी ट्रीटमेंट में हम कोई भी केमिकल ट्रीटमेंट प्रोवाइड नहीं कराते, ये रॉन्ग हो गया। थर्ड देखिए, निस्यंदन तथा अवसादन द्वारा बड़े एवं छोटे कणों को भौतिक रूप से हटाना, ये राइट स्टेटमेंट है। Physical removal of large and small particles through filtration and sedimentation, ये बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन आपको बता रखी है। यहाँ पर जब हम प्राइमरी ट्रीटमेंट करते हैं तो सबसे पहले वहां पर जो लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं लाइक पेपर बैग्स या पॉलीथीन बैग्स, उनको हम क्या करते हैं, सीक्वेंशियल फिल्टर के थ्रू हटा देते हैं। तो क्या बोला गया है, बड़े एवं छोटे कणों को भौतिक रूप से हम हटा देते हैं, ये बिल्कुल राइट आंसर है। फोर्थ देखिए, जैविक उपचार तथा निस्यंदन गलत है, जैविक उपचार होता है सेकेंडरी ट्रीटमेंट में, तो ये बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट रॉन्ग हो गया। आंसर क्या आएगा इस क्वेश्चन का, थर्ड।
नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 76। बीओडी अप्रत्यक्ष रूप से माप है। BOD is indirectly a measure of, यानी कि बीओडी किसको इनडायरेक्टली मीजर करता है। तो पहला देखिए, जल में उपस्थित अकार्बनिक आयनों का गलत है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम बीओडी की बात करें ये इनऑर्गेनिक आयन को मीजर नहीं करता। दूसरा देखिए, जल में उपस्थित कार्बनिक पदार्थ का, ये बिल्कुल राइट है, organic matter present in water, क्योंकि बीओडी जितना ज्यादा होगा वाटर पॉल्यूशन उतना ज्यादा होगा और उस केस में वहाँ पर ऑर्गेनिक कंटेंट उतना ज्यादा होता है। तो आप कह सकते हैं इसका जो आंसर आएगा वो कौन सा होगा, आंसर सेकंड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 77, माइकोराइजा संबंध पादपों को कुछ लाभ प्रदान करता है एक को छोड़कर, यानी कि माइकोराइजा से प्लांट को कई सारे बेनिफिट होते हैं, लेकिन उसमें से यहाँ चार ऑप्शन में से एक आपको सिलेक्ट करना है जो उसको बेनिफिट नहीं होगा। पहला देखिए, यह मूल बातोड़ रोगजनक के प्रति प्रतिरोधकता प्रदान करता है, ये स्टेटमेंट सही है, लेकिन हमें, हमें रॉन्ग स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना है। तो देखिए, it provide resistant to root borne pathogen, ये तो बेनिफिट है। यह लवणता तथा शुष्कन में प्रति सहनशीलता बढ़ाता है, ये बिल्कुल सही है। It increase tolerance to salinity and drought. यह कुल पादप वृद्धि तथा विकास बढ़ाता है, बिल्कुल सही है। It overall increase plant growth and development. अब देखिए, यह वायु से फास्फोरस अवशोषित कर इसे पादप को प्रदान करता है, यानी कि it absorb phosphorus from air and provide it to plant. यहां ध्यान रखना, ये गलत दे दिया क्योंकि वायु से, यहाँ एयर से कभी भी फास्फोरस एब्जॉर्ब नहीं होता। कहां से होता है? वो मिट्टी से या सॉइल से एब्जॉर्ब होता है। तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, इसीलिए यहाँ पर जो आंसर आएगा 77 का वो कौन सा होगा, आंसर 4। नेक्स्ट 78, ये कुछ स्टेटमेंट दे रखे हैं और इससे आपको पूछा गया है कि कितने गुण बीजीए के लिए असत्य नहीं है। ध्यान रखना, असत्य नहीं का मतलब क्या हो गया, सत्य है। How many features not incorrect for BGA, not incorrect का मतलब क्या हो गया, करेक्ट हमें चेक करना है कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला देखिए, क्या बीजीए स्वपोषी सूक्ष्म जीव होते हैं? बिल्कुल राइट है, ये ऑटोट्रॉपिक माइक्रोब्स हैं। जलीय तथा स्थलीय पर्यावरण में पाए जाते हैं, बिल्कुल राइट है, ये एक्वेटिक तथा टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में प्रेजेंट होते हैं। सभी सदस्य हेट्रोसिस्ट कोशिका रखते हैं, ये गलत हो गया क्योंकि ऑल मेंबर्स में हेट्रोसिस्ट सेल नहीं होती। लाइक जैसे ऑसिलेटोरिया, उसमें हेट्रोसिस्ट नहीं होती। जैव उर्वरक की भूमिका निभाते हैं, बिल्कुल राइट है। सर्व एज बायो फर्टिलाइजर, बिल्कुल राइट है। मृदा में कार्बनिक पदार्थ बढ़ाते हैं जिससे मिट्टी की उर्वरक क्षमता बढ़ती है, बिल्कुल सही है। Add organic matter to the soil and increase fertility. तो यहाँ पर सही कथन कितने हो गए? एक दो तीन चार, तो आंसर क्या आ गया इसका? फोर। 78 का आंसर फोर। नेक्स्ट हम देखते हैं 79, कौन एक मुक्त जीवी नाइट्रोजन स्थिरकारी जीवाणु नहीं है? Free living nitrogen fixing bacteria नहीं है। तो देखिए एजोस्पाइरिलम फ्री लिविंग है, एजोटोबैक्टर फ्री लिविंग है, रोडोस्पाइरिलम फ्री लिविंग है, लेकिन राइजोबियम फ्री लिविंग नहीं है। ये किस टाइप का बैक्टीरिया है? सिम्बायोटिक, जो लेग्यूम्स प्लांट के रूट के साथ क्या करता है, यहाँ पर सिम्बायोटिक एसोसिएशन फॉर्म करता है। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका? सेकंड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 80। तो देखिए बैकुलोवायरस, यानी कि बैकुलोवायरस के रिस्पेक्ट में यहाँ हमें करेक्ट ऑप्शन देखना है। तो फर्स्ट देखिए, कीटों तथा अन्य संधिपादों पर हमला करते हैं, बिल्कुल राइट स्टेटमेंट दे रखा है। ये जो बैकुलोवायरस हैं वो इंसेक्ट एंड अदर आर्थ्रोपोड्स पर क्या करते हैं, अटैक करते हैं। न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस में सम-, सम्मिलित हैं, बिल्कुल राइट है, इंक्लूड इन न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस। सकरे स्पेक्ट्रम कीटनाशी होते हैं, बिल्कुल राइट है, नैरो स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइडल है। ये स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं, इसीलिए पर्टिकुलर स्पीसीज के अलावा किसी अदर स्पीसीज के मेंबर्स जो स्पीसीज होती है उसको इन्फेक्ट नहीं करते। तो इस हिसाब से हमारा आंसर क्या आ जाएगा, उपरोक्त सभी, यानी कि फोर्थ आंसर इसमें आ जाएगा। तो नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर 81। तो देखिए मिथेनोबैक्टीरियम जो पशुओं के रूमेन में पाए जाते हैं, पशुओं की सहायता करते हैं। Methanogens, methanobacterium found in rumen of cattle helps cattle in. तो देखती है सेलुलोज को तोड़ने में बिल्कुल राइट है, स्टार्च के निर्माण में गलत है, ग्लूकोज के बहुलीकरण द्वारा सेलुलोज निर्माण में रॉन्ग है, CO2 and H2O से ग्लूकोज संश्लेषण में गलत है। तो ध्यान रखना है किस किस में पार्टिसिपेट करेंगे, सेलुलोज के डाइजेशन में पार्टिसिपेट करते हैं, स्टार्च फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ग्लूकोज से सेलुलोज के फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। CO2 and H2O से ग्लूकोज के सिंथेसिस में भी ये पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। तो इसका आंसर क्या आ गया? वन। नेक्स्ट 82, किस सूक्ष्म जीव का उपयोग स्विस चीज को बनाने में होता है? तो कौन से माइक्रोब का यूज करते हैं हम स्विस चीज के फॉर्मेशन में, वो माइक्रोब आपको सिलेक्ट करना है। तो ध्यान रखना यहाँ पर स्विस चीज को बनाने के लिए हम प्रोपियोनीबैक्टीरियम सार्मेनाई का हम यूज करते हैं। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? फोर्थ। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं हम 83, गोबर गैस संयंत्र में गाय के गोबर से मीथेन उत्पादन के बाद बचे अवशेष का उपयोग निम्न रूप में किया जाता है। Residue left after methane production from cow dung in gobar gas plant is used as. तो आपको पता है कि गोबर गैस प्लांट में जो फाइनली जब गोबर का डाइजेशन होता है या काउ डंग का डाइजेशन होता है, तो डाइजेशन के बाद गोबर गैस प्लांट से कुछ अनडाइजेस्टेड मटेरियल यहाँ पर आपको मिलते हैं। वो किसके फॉर्म में यहाँ पर फंक्शन करते हैं? वो उर्वरक के फॉर्म में फंक्शन करते हैं। तो आंसर क्या आ गया? Fourth, fertiliser. Next आता है 84, गंगा एक्शन प्लान के तहत बड़ी संख्या में नए बाहित मल उपचार संयंत्रों को बनाने का प्रस्ताव है ता, ताकि केवल बाहित मल को नदियों में छोड़ा जा सके। It is propose to build a large number of sewage treatment plants in Ganga action plan so that only water mix to rivers. यानी कि देखिए ये जो गंगा एक्शन प्लान है, ministry of environment and forest ने जो मेजर रिवर्स थी उनको पॉल्यूशन से बचाने के लिए कुछ प्लान शुरू किए थे, जिनमें गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान इसमें इंक्लूड है। यहाँ पर अगर हम गंगा एक्शन प्लान की बात करें तो ये जो गंगा एक्शन प्लान है या फिर जो भी यमुना एक्शन प्लान, तो इसमें क्या डिसाइड किया गया था कि जो रिवर्स हैं उन रिवर्स के किनारों पर यहाँ पर सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट को बनाया जाए, जिससे क्या हो सके उनमें ओनली जो उपचारित या आप कह सकते हो ट्रीटेड वाटर को ही हम मिक्स करें, पॉल्यूटेड वाटर को मिक्स ना करें। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 85। तो देखिए साइनोबैक्टीरियाओं का उपयोग द्वारा निम्न में से किस एक फसली पादप में विशिष्ट रूप से खेती में लाभ प्राप्त किया जाता है? तो हम देखें तो यहाँ पर साइनोबैक्टीरिया के थ्रू किस क्रॉप प्लांट में स्पेशली हमें बेनिफिट मिलता है, तो क्या आ जाएगा? राइस प्लांट। यानी कि जो धान के खेत होते हैं उन धान के खेतों में बीज ये ग्रोथ कर जाता है, जिससे यहाँ पर जो लाभ प्राप्त होता है। तो नेक्स्ट इसका आंसर क्या आ गया? सबसे पहली बात तो थर्ड। तो इसमें हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे 86।
सैकेरम बारबेरी के संदर्भ में गलत कथन चुनिए, ठीक है, wrong statement with respect to Saccharum barberi. इसका उत्पादन क्षमता कम थी, सही है। इसका शर्करा अंश कम था, सही है। यह उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में पाया जाता है, गलत है। ध्यान रखना, ये पुअर यील्ड रखता था, it had poor sugar content, सही है। ये ट्रॉपिकल रीजन में नहीं पाया जाता क्योंकि ट्रॉपिकल रीजन में जो सेक गन्ने या शुगर की जो वेराइटी प्रेजेंट थी वो है Saccharum officinarum. It was originally grow in North India, ये राइट है। ये कहाँ पाया जाता या उगाया जाता था? नॉर्थ इंडिया में। तो इसका आंसर क्या आ गया? करेक्ट आंसर थर्ड, जो रॉन्ग स्टेटमेंट दे रखा है इसके रिस्पेक्ट में। नेक्स्ट यहाँ आता है 87, पादप प्रजनन के संदर्भ में दिए गए पदों में कौन सा पद किसी भी प्रजनन कार्यक्रमों का मूल आधार है? यानी कि जो प्लांट ब्रीडिंग के स्टेप्स हैं उसमें बैकबोन या root of any plant breeding programme कौन सा है? तो ध्यान रखना जनन द्रव संग्रहण या जर्म प्लाज्म कंजर्वेशन। तो यहाँ आंसर क्या आ गया यहाँ पर हमारा थर्ड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 88, एक पादप का कोई भी भाग जिसका उपयोग एक पूर्ण पादप को पुनर्जनित करने में किया जाता है कहलाता है। तो ध्यान रखना, एक पादप का यानी कि any part of plant use to regenerate whole plant is called. तो जिस पार्ट का हम यूज करते हैं उस पार्ट को हम क्या बोलते हैं? एक्स प्लांट या कर्तोतकी। तो कर्तोतकी से ही आगे चलकर एक संपूर्ण पादप का फॉर्मेशन होता है। तो आंसर क्या आ गया हमारा 1। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 89, किसी पादप कोशिका की पूर्ण पादप को पुनर्जनित करने की क्षमता कहलाती है। Capacity of any plant cell to regenerate whole plant is called. यानी कि एक पादप कोशिका से संपूर्ण पादप के निर्माण की जो प्रक्रिया होती है तो पादप कोशिका की इस क्षमता को हम क्या बोलते हैं? पूर्ण सख्तता या टोटीपोटेंसी हम इसको कहते हैं। तो आंसर क्या आ गया हमारा इसका? सेकंड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 90, पादप ऊतक संवर्धन के लिए पोषक माध्यम में किस एक को छोड़कर सभी पाए जाते हैं? Nutrient medium for plant tissue culture contain all of the following except. तो देखिए, जब हम प्लांट टिश्यू कल्चर के लिए एक मीडियम तैयार करते हैं, इस मीडियम में डिफरेंट टाइप के अकार्बनिक लवण या इनऑर्गेनिक साल्ट को रखते हैं, कुछ विटामिन्स भी हम इसमें देते हैं। इसके अलावा कुछ फाइटो हार्मोन जैसे यहाँ पर हम कह सकते हैं ऑक्सिन एंड यहाँ साइटोकाइनिन का हम यूज करते हैं। लेकिन कार्बन स्रोत के रूप में CO2 का यूज नहीं करते, बल्कि हम किसका यूज करते हैं यहाँ पर? सुक्रोज का यूज करते हैं। तो इसलिए ये गलत आंसर, ये गलत स्टेटमेंट है थर्ड वाला। तो आंसर क्या आ गया हमारा? थर्ड।
नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 91, सोमा क्लोन्स हैं, यानी कि सोमा क्लोन्स are. तो देखिए आकारिकी रूप से भिन्न पादप हैं, गलत है। अगर हम सोमा क्लोन्स की बात करें, सोमा क्लोन्स जो होते हैं वो जेनेटिकली आइडेंटिकल प्लांट्स होते हैं और इनका फॉर्मेशन माइक्रो प्रोपागेशन, सॉरी ये जो माइक्रो प्रोपागेशन टेक्निक है उसी के थ्रू हम करते हैं। तो यहाँ पर देखिए आंशिक रूप से समान पादप हैं, बिल्कुल राइट है, जेनेटिकली आइडेंटिकल प्लांट्स होते हैं। आकारिकी रूप से भिन्न पादप हैं, गलत। जब जेनेटिकली आइडेंटिकल हैं तो सेम आकारिकी रूप से भी कैसे होंगे, समान होंगे, तो ये मॉर्फोलॉजिकली डिफरेंट प्लांट्स नहीं होंगे। भिन्न वर्ग के पादप हैं, ये भी गलत है। यहाँ पर जेनेटिकली आइडेंटिकल है तो अगर आप इसको क्लासीफाई भी करोगे तो ये कैसे होंगे, एक ही क्लास में, अ, इंक्लूड होंगे, यानी कि plants of different class wrong. भिन्न जातियों के पादप हैं, ये भी रॉन्ग है, क्योंकि अगर जाति बदलेगी तो जीन्स भी चेंज होंगे, जबकि यहाँ क्या बोला गया है, जेनेटिकली आइडेंटिकल हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, सेकंड। नेक्स्ट यहाँ हम डिस्कस करते हैं 92, विभज्योतक जिसका उपयोग विषाणु संक्रमित पादपों से विषाणु रहित पादप तैयार करने में किया जाता है, यानी कि meristem that use to obtain virus free plant from virus infected plants. तो देखिए इसके लिए एनसीईआरटी ने क्लियर दे रखा है कि शीर्षस्थ विभज्योतक और कक्षीय विभज्योतक, यानी कि हमारा जो आंसर आ जाएगा वो कौन सा आ जाएगा, 4। तो ध्यान रखना इसमें एपिकल और एक्सिलरी मेरिस्टेम, तो आंसर आ गया 4। इन दोनों का यूज किया जाता है। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 93, पोषी पादप में कीट प्रतिरोधकता निम्न लक्षणों के कारण होती है। Insect resistant in host plant में भी अकर्स। तो क्लियर एनसीईआरटी ने दे रखा है कि इंसेक्ट के अगेंस्ट में रेजिस्टेंट तीन टाइप से आ सकता है, आकारिकी रूप से, जैव रासायनिक रूप से, कार्यकी रूप से। तो आंसर क्या आ जाएगा, 4। तो ध्यान रखना मॉर्फोलॉजिकली, बायोकेमिकली और फिजियोलॉजिकली यहाँ पर ये जो, अ, प्रतिरोधकता या रेजिस्टेंस है वो इन-, अ, इंक्रीज हो सकती है या आ सकती है। तो आंसर आ गया 4। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 94, गेहूं की कौन सी परिस्थिति स्टेम सॉफ्लाई के प्रति प्रतिरोधकता प्रदान करती है, यानी कि which condition of wheat provide resistant to stem sawfly. तो यहाँ आपको बता रखा है कि कई सारे इंसेक्ट्स होते हैं जिनको कुछ स्पेसिफिक कंडीशन प्रेफर नहीं होती, यानी कि नॉन प्रेफरेंस वाली कंडीशन होती है। जैसे स्टेम सॉफ्लाई को ठोस तना पसंद नहीं है, तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा, सॉलिड स्टेम, यानी कि आंसर सेकंड।
नेक्स्ट डिस्कस करते हैं 95। तो देखिए मक्के में कौन सा घटक मक्का तना भेदक के प्रति प्रतिरोधकता का कारण होता है? Which content in maize lead to resistant to maize stem borer. तो यहाँ अगर हम देखें लो शुगर कंटेंट होता है, लो नाइट्रोजन, लेकिन high aspartic acid condition present होता है। तो देखिए जब आप एनसीईआरटी पढ़ोगे क्लियर लिख रखा होगा वहां पर कि ये जो कंडीशंस हैं, लाइक जैसे लो, लो शुगर कंटेंट है, लो नाइट्रोजन है, लेकिन यहाँ क्या दे रखा है, हाई ग्लूकोज, हाई नाइट्रोजन और हाई शुगर, ये नहीं होता, बल्कि कैसा होता है, उच्च aspartic acid, high aspartic acid. Answer आ गया सेकंड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 96। पूसा गौरव की किस्म है जो बी के प्रति कैसी है, रेजिस्टेंट है। तो ध्यान रखना Pusa Gaurav is a variety of rape seed mustard, और किसके अगेंस्ट में रेजिस्टेंट होती है, एफिड्स के अगेंस्ट में कैसी है, ये रेजिस्टेंट होती है। ये क्लियर एनसीईआरटी ने दे रखा है, उसी बेस पर है, तो आंसर आ गया सेकंड। नेक्स्ट 97, एबेलमोस्कस एस्कुलेंटस में पीत मोजेक विषाणु के प्रति प्रतिरोधकता स्थानांतरित की गई थी, यानी कि जो एबेलमोस्कस एस्कुलेंटस या भिंडी है उसमें येलो मोजेक वायरस के अगेंस्ट में रेजिस्टेंट कहां से आया था? तो ध्यान रखना क्लियर एनसीईआरटी ने दे रखा है कि वाइल्ड स्पीसीज से, इसी की वाइल्ड रिलेटिव स्पीसीज से यहां पर ट्रांसफर किया गया था ये जीन, तो आंसर क्या आ जाएगा, a wild relative species, answer 1। Next आता है 98, मूंग बीन में पीत मोजेक वा-, वायरस के प्रति प्रतिरोधकता प्रेरित की गई थी। In mung bean resistant to yellow mosaic virus were induced by, तो ये म्यूटेशनल ब्रीडिंग के थ्रू किया गया था, जिसमें डिफरेंट, अ, मेथड से ये म्यूटेशन कॉज कराया गया था, तो इसीलिए किसका एग्जाम्पल है यहाँ पर अगर हम कहें म्यूटेशन द्वारा इसमें येलो मोजेक वायरस के अगेंस्ट में रेजिस्टेंस प्रोड्यूस किया गया था या इंड्यूस कराया गया था। आंसर आ गया थर्ड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर 99। तो देखिए यहाँ पर निम्नलिखित पादप प्रजनन पदों को बढ़ते हुए क्रम में यहाँ पर व्यवस्थित करना है हमें। नेक्स्ट देखिए 99, तो arrange the following plant breeding steps in correct sequence from starting. Starting से हमें क्या करना है, इसको करेक्ट सीक्वेंस में अरेंज करना है। तो पहला देखिए क्या बोल रखा है यहाँ पर, कुछ स्टेप्स हैं। तो सबसे पहला स्टेप क्या आएगा, परिवर्तनशीलता का संग्रहण, ये फर्स्ट स्टेप आएगा, कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी। वेरिएबिलिटी के कलेक्शन के बाद हम क्या करते हैं, चयनित जनकों के मध्य क्या कराएंगे, संकरण, हाइब्रिडाइजेशन परफॉर्म कराते हैं। तो देखिए cross hybridization among selected parents. Third क्या आ जाएगा, श्रेष्ठ पुनर्योगज का चयन तथा परीक्षण। और फोर्थ क्या आ जाएगा, ए। ठीक है, तो ध्यान रखना इस हिसाब से जो आंसर आएगा वो कौन सा होगा, फोर्थ। ये एनसीईआरटी बेस है, तो आंसर क्या आ गया, फोर। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे 100। तो देखिए कौन सी एक आईएआरआई द्वारा मोचित विटामिन सी से भरपूर सब्जी की फसल है। तो विटामिन सी से भरपूर सब्जी की फसल कौन सी है, ये एनसीईआरटी ने क्लियर दे रखा है। इसमें आंसर क्या आ जाएगा, बथुआ आंसर इसमें आएगा। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 101। तो देखिए इधर जैव पुष्टिकृत फसलें होती हैं, यानी कि बायोफोर्टिफाइड क्रॉप्स कौन सी होती हैं। तो हमने पढ़ रखा है बायोफोर्टिफाइड क्रॉप्स उनको बोलते हैं जिसमें न्यूट्रिशनल क्वालिटी हम क्या करते हैं, बढ़ा देते हैं। तो देखिए घटी हुई उत्पादन क्षमता की युक्त फसलें ये नहीं, रोग प्रतिरोधकता सहित फसलें ये भी नहीं, तो डिक्रीज यील्ड, डिसीज रेजिस्टेंट नहीं, हर्बिसाइड रेजिस्टेंट नहीं। इसमें आंसर क्या आ जाएगा, उच्च पोषक स्तर सहित फसलें। आंसर क्या आ गया, 4। तो नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 102। जैव पुष्टिकरण द्वारा फसलों में किस घटक को नहीं बढ़ाते हैं? Through biofortification which content not increase in crops. तो अगर हम देखें प्रोटीन घटक तथा गुणवत्ता बिल्कुल बढ़ाते हैं, प्रोटीन कंटेंट और उसकी क्वालिटी को। तेल घटक तथा गुणवत्ता इसको भी हम इंक्रीज करते हैं बायोफोर्टिफिकेशन के थ्रू। थर्ड देखिए केंद्रकीय अम्ल, तो यहां पर केंद्रकीय अम्ल नहीं होगा क्योंकि यहाँ न्यूक्लिक एसिड कंटेंट को हम इंक्रीज नहीं कराते। सूक्ष्म पोषक तथा खनिज इसको इंक्रीज कराते हैं, माइक्रोन्यूट्रिएंट मिनरल कंटेंट। तो आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट 103, क्या होगा यदि आहार में आवश्यक सूक्ष्म पोषक विशिष्टता जैसे iron, vitamin A, I, Z N आदि का अभाव हो जाए। तो आपको पता है अगर भोजन में इन सब चीजों का अभाव होगा तो क्या होगा। तो देखते हैं, पहला रोग उत्पन्न होने के जोखिम का कम होना गलत है, बल्कि इनकी कमी से रोग उत्पन्न होने की जो जोखिम है वो बढ़ जाएगा। तो देखिए micro nutrient like iron, vitamin A, iodine, zinc, इनकी कमी से क्या होगा, reduce the risk for disease, wrong है, इंक्रीज होगा रिस्क। तो जीवन काल का घटना ये सही है, लाइफ स्पैन कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा।
मानसिक सामर्थ्य का बढ़ना गलत है, मानसिक सामर्थ्य कैसा हो जाएगा, घट जाएगा, जबकि यहां बोला है इंक्रीज, रॉन्ग हो गया। इंक्रीज लाइफ स्पेन रॉन्ग है, लाइफ स्पेन घट जाता है, तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे 104, गेहूं की कौन सी किस्म उच्च प्रोटीन घटक रखती है तथा जिसका उपयोग कृषि गेहूं की उन्नतशील किस्म को तैयार करने में दाता के रूप में किया जाता है। Which variety of wheat having high protein content and has been used as a donor for improving cultivated wheat. तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें, Atlas 66, answer second. Next हम डिस्कस करते हैं 105, I R eight धान की एक किस्म है जो विकसित की गई थी, तो ये कहाँ विकसित की गई थी, International Rice Research Institute Philippines में इसको डेवलप किया गया था। तो आंसर क्या आएगा, I R R I Philippines, यानी कि फोर्थ आंसर। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 106, तो देखिए यहां पर कृषि भारत के जीडीपी का लगभग कितना प्रतिशत भाग यहां पर रखती है, यानी कि agriculture account for approximately how many percent of India's GDP. तो अगर हम इंडिया के जीडीपी में एग्रीकल्चर के अकाउंट की बात करें तो इसमें आता है अबाउट 33%, जबकि ये कितने यहाँ पर पीपल्स को एम्प्लॉय प्रोवाइड कराता है, तो 62% जो एम्प्लॉय है वो उसको एम्प्लॉयमेंट कौन देता है, एग्रीकल्चर। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का, फर्स्ट। एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। नेक्स्ट 107, तो देखिए पादप प्रजनन के दौरान किए जाने वाले परसंकरण के लिए कौन सा कथन गलत है, तो wrong for cross hybridization perform during plant breeding programme. पहला देखिए, यह अधिक समय लेने वाली प्रक्रिया है, बिल्कुल राइट है, यहाँ पर ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होती है, यह काफी कठिन है, ये भी सही है, टीडियस प्रोसेस है। केवल एक जनक आवश्यक होता है जो द्विलिंगी पुष्पों को रखता है, ये गलत है, क्योंकि अगर एक जनक होगा तो इस केस में यहाँ पर जीन्स सेम रहेंगे मेल फीमेल के लिए, तो इस केस में हाइब्रिड नहीं बन पाएगा। तो देखिए only one parent required which contain bisexual flower, ये रॉन्ग हो गया। सामान्यतः कुछ सैकड़ों से हजार क्रॉस में केवल एक में ही वांछनीय संयोजन प्रदर्शित होते हैं, usually only one in few hundreds to a thousand crosses show the desirable combination, ये राइट है, लेकिन हमें क्या देखना है, रॉन्ग स्टेटमेंट, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा, थर्ड आंसर।
नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 108, कौन सा एक कवक रोग है, यानी कि एक फंगल डिसीज को हमें यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो देखिए इसमें आंसर क्या आ जाएगा, गन्ने का रेड रोट। तो ये गन्ने का जो रेड रोट है ये कैसा है, ये फंगल डिसीज है। क्रूसीफर का ब्लैक रोट ये बैक्टीरियल डिसीज है। सलजम का मोजेक ये कैसा है, ये फंगल सॉरी वायरल डिसीज है। तंबाकू में मोजेक वायरल डिसीज है। तो आंसर क्या आ गया हमारा, सेकंड। नेक्स्ट 109 टीएमबी है, गोलाकार विषाणु रॉन्ग, छड़ाकार विषाणु सही है, कसाविका युक्त छड़ाकार विषाणु रॉन्ग, सर्पिलाकार जीवाणु गलत। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका, सेकंड। ध्यान रखना ये जो टीएमबी है वो किस टाइप का है, रॉड शेप्ड वायरस होता है। तो आंसर सेकंड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 110, स्वामीनाथन ने भारत में गेहूं की किन उच्च उत्पादक किस्मों को प्रवेश कराया था, यानी कि which high yielding varieties of wheat introduce in India by Swaminathan. तो स्वामीनाथन ने जो नॉर्मल ई बेरलोग थे, जिन्होंने मैक्सिको में यहाँ पर जो high yielding dwarf varieties develop कराई थी, उन हाई यील्डिंग ड्वार्फ वेराइटी को semi dwarf sorry semi dwarf varieties को कहाँ इंट्रोड्यूस कराया था, इंडिया में। तो यहाँ पर कौन सी वेराइटी थी वो, मैक्सिका की, मैक्सिको की, यानी कि आंसर आ जाएगा मैक्सिकन वेराइटी 4। नेक्स्ट 111, कौन भारत में लैब टू लैंड तथा खाद्य सुरक्षा के कार्यक्रमों के आरंभक रहे हैं? तो ध्यान रखना भारत में ग्रीन रिवॉल्यूशन की जो शुरुआत है वो किसने की थी, एम एस स्वामीनाथन, जिनका पूरा नाम क्या है, मोनकाम्बू सांबा सिवन स्वामीनाथन। तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट 112, सूक्ष्म प्रवर्धन का उपयोग खाद्य पादपों के व्यावसायिक उत्पादन में किया जाता है, यानी कि माइक्रो प्रोपागेशन जो टेक्निक है are use to commercial production of food plants like. तो इसमें जब आप एनसीईआरटी में देखोगे क्लियर लिख रखा होगा, उस हिसाब से आंसर क्या आ जाएगा, बनाना एप्पल। तो आंसर क्या आ गया, सेकंड, प्योर एनसीईआरटी बेस है। नेक्स्ट देखिए 113, अधिकांश पादपों में रोमिल पत्तियां पीड़कों के प्रति प्रतिरोधकता से संबंध रखती हैं, जैसे hairy leaves in several plants are associated with resistant to insect pest like जैसे इसमें एक एग्जांपल आता है, गेहूं में जो धान्य पर्ण भृंग के प्रति प्रतिरोधकता है वो इसी के कारण आती है। तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें? Second, resistant to cereal leaf beetles in wheat. Next हम डिस्कस करते हैं 114, जैव उर्वरक का उपयोग एक भाग है, use of bio fertiliser is the part of, यानी कि ये किसमें यूज किया जाता है? बायो फर्टिलाइजर। तो ध्यान रखना ऑर्गेनिक फार्मिंग, तो आंसर क्या आएगा? ऑर्गेनिक फार्मिंग, इसी के अंदर हम बायो फर्टिलाइजर का यूज करते हैं, तो आंसर आ गया सेकंड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर 115। तो देखिए निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, यानी कि यहाँ पर हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। तो देखिए वायवीय टैंकों में प्राथमिक बहिर्स्राव का लगातार उपचार प्रभावी रूप से बीओडी को घटाता है, बिल्कुल राइट है, क्योंकि जब हम जो प्राइमरी इफ्लुएंट है उसका रेगुलर ट्रीटमेंट करते हैं तो बीओडी की वैल्यू क्या हो जाती है, सिग्निफिकेंटली रिड्यूस हो जाती है। नेक्स्ट देखिए, एक बार वायवीय टैंक में जल अपशिष्ट का बीओडी मान घट जाता है तो स्लज का प्रमुख भाग बड़े टैंकों में भेज दिया जाता है, जिन्हें क्या बोलते हैं, अवायवीय स्लज डाइजेस्टर। ये भी राइट स्टेटमेंट है, क्योंकि जब आप बीओ सीवेज वाटर का बीओडी कम हो जाता है तो इसमें जो यहाँ पर स्लज बनता है उस स्लज का मेजर पार्ट कहाँ पंप कर दिया जाता है, एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर में। तो ये दोनों स्टेटमेंट राइट है। द्वितीयक उपचार संयंत्रों से बहिर्स्राव को सामान्यतः प्राकृतिक जल स्रोतों में मुक्त कर दिया जाता है, बिल्कुल राइट है। सेकेंडरी ट्रीटमेंट के बाद जब बीओडी बहुत कम हो जाता है तो जो पॉल्यूटेड वाटर था पहले, अब वो थोड़ा सा कैसा हो जाता है, वो यहाँ पर अनपॉल्यूटेड या नॉन पॉल्यूटेड वाटर में कन्वर्ट हो जाता है और इसको हम नेचुरल वाटर बॉडीज में क्या कर सकते हैं, रिलीज कर देते हैं। नेक्स्ट देखिए, र्यूमेन में मिथेनोजन जीवाणु प्रोटीन तथा वसाओं के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं तथा पशुओं के पोषण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। ये गलत है। यहाँ पर अगर हम बात करें, ये प्रोटीन और वसाओं के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो कैटल्स होते हैं उनके फूड का या भोजन का मुख्य पार्ट होता है सेल्यूलोज, तो वो सेल्यूलोज का डाइजेशन करते हैं, ना कि यहाँ पर प्रोटीन और फैट का मेजर डाइजेशन करेंगे। तो ये फोर्थ स्टेटमेंट रॉन्ग दे रखा है, तो आंसर क्या आ जाएगा इस क्वेश्चन का, फोर।
नेक्स्ट 116, निम्न में से कौन सा एक बायो इथेनॉल के उत्पादन से संबंधित नहीं है? बायो इथेनॉल का उत्पादन मक्के से भी किया जाता है, आलू से भी किया जाता है, गन्ने से भी किया जाता है, लेकिन यूफोर्बिया से नहीं किया जाता। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? थर्ड। तो ध्यान रखना बायो एथेनॉल के प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है यूफोर्बिया। नेक्स्ट 117, मिथेनोबैक्टीरियम संबंधित नहीं है। तो देखिए मीथेन उत्पादन से ये तो संबंधित है, जैव गैस उत्पादन से संबंधित है, अवायवीय परिस्थितियों में कीचड़ के पाचन से, वायवीय टैंक में बीओ, बीओडी कम करता है, गलत है, क्योंकि मिथेनोबैक्टीरियम एनारोबिक रूप से काम करता है और ये वायवीय टैंक में बीओडी को कम नहीं करता। तो इसका आंसर क्या आ गया? फोर्थ। तो ध्यान रखना reduce BOD in aeration tank, ये गलत स्टेटमेंट दे रखा है। नेक्स्ट, विभिन्न फसली पादपों में निम्न में से कौन सा कीट नियंत्रण हेतु सबसे सामान्य जैव नियंत्रण कारक होता है? फसलीय पादपों में हम मुख्य रूप से बेसिलस थुरिंजिएंसिस यानी कि बीटी का हम यूज करते हैं नियंत्रण कारक के रूप में। तो आंसर क्या आ जाएगा? First B Bacillus thuringiensis. Next 119, छुपी भूख निम्न के साथ संबंधित है। छुपी भूख यानी कि हिडन हंगर, जो डिफरेंट टाइप के माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, प्रोटीन्स हैं, इसके अलावा विटामिन्स हैं, उनकी डेफिशिएंसी से रिलेटेड है। तो इसलिए आंसर क्या आ जाएगा इसका? थर्ड। लास्ट आता है इसमें 120, पादप प्रजनन कार्यक्रम के दौरान नव चयनित वंशक्रम को अनुसंधानिक खेत में मूल्यांकित किया जाता है, जिसके बाद पौधों का परीक्षण किसानों के खेत में कम से कम, ये फिल इन द ब्लैंक्स आपको दिया गया है। तो देखिए 3 ऋतुओं तक देश में केवल एक स्थान पर गलत, एक ऋतु तक गलत, 3 ऋतुओं तक देश में विभिन्न एग्रो क्लाइमेटिक क्षेत्र में इसका परीक्षण किया जाता है। तो ध्यान रखना, जब भी प्लांट ब्रीडिंग प्रोग्राम के टाइम पर जो न्यूली सिलेक्टेड लाइंस का जब हम क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं, तो सबसे पहले उसका टेस्ट कहाँ होता है, एक यहाँ पर रिसर्च फील्ड में होता है। इसके बाद इसको हम फार्मर्स के फील्ड में यहाँ पर क्या कराते हैं, टेस्ट कराते हैं, वो भी कब तक, तो 3 ग्रोइंग सीजन तक और डिफरेंट एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स के अंदर। तो आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड। तो ये यहाँ पर हमने DCM 42 का बॉटनी सब्जेक्ट का यहाँ पर हमने ये सॉल्यूशन देखा। आई होप आपने बहुत अच्छा किया होगा। Thank you.